हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। मैं शरद यादव। दोस्तों आज की इस क्लास में हम लोग स्टडी करेंगे UPPCS Prelims 2024 के लिए टेस्ट नंबर हमारा फाइव रहेगा, जो कि दृष्टि आईएएस कोचिंग का टेस्ट नंबर हम लोग कर रहे थे, जिसमें हम लोगों ने पहला टेस्ट किया था हिस्ट्री को, दूसरा टेस्ट किया ज्योग्राफी, तीसरा टेस्ट किया हम लोगों ने बायोलॉजी यानी साइंस को, और चौथे टेस्ट नंबर में हम लोगों ने पॉलिटी कवर किया। और आज ये जो आपका UPPCS के लिए टेस्ट नंबर फाइव है, ये पूरी तरीके से बेस्ड होगा भारतीय अर्थव्यवस्था अर्थात इंडियन ECONOMY पे, क्योंकि आपके बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर इकोनॉमिक्स कैसे सही की जाए, तो ये टेस्ट पेपर मैं कहता हूँ बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा अगर आप लोग इसे ढंग से मेरे साथ पूरा कवर करेंगे, वीडियो को आखिरी तक देखेंगे तो मैं कहता हूँ इसी में से आपके तीन से चार प्रश्न इकोनॉमिक्स के मिल जाएंगे और इससे बाहर कोई इकोनॉमिक्स का प्रश्न नहीं जाएगा। साथ ही साथ इसमें इकोनॉमिक्स से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर्स होंगे वो भी शामिल मिलेंगे आपको। और चलिए शुरू करते हैं। और साथ में जो है कि ध्येय आईएएस का भी आज आपको सामने टेस्ट पेपर देखने को मिलेगा, क्योंकि मैं भी दिल्ली गया हुआ था तो थोड़ा समय नहीं मिल पाया था, लेकिन अब ये टेस्ट पेपर आपको रेगुलर मिलेंगे और जल्दी ही हम लोग इसको कवर कर लें। और इससे पहले ऑलरेडी हम लोगों ने छह टेस्ट पेपर डाल दिए, उसका रिवीजन करते रहिएगा। PDF भी मैं उसकी टेलीग्राम पे डाल देता हूँ, तो टेलीग्राम को आप फॉलो कर लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। और जो लोग विजन आईएएस के लिए पीटी थ्री सिक्सटी फाइव पढ़ना चाहते हो, जैसे मैंने पहले विजन की पढ़ाता था लेकिन RO एग्जाम्स के लिए मैंने होल्ड किया था, और यूपीएससी के लिए टेस्ट पेपर, तो उसके लिए आप हमारे नए चैनल को फॉलो कर सकते हैं जिसका नाम है अबाउट यूपीएससी, और जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, उसे भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के पहले क्वेश्चन से। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एक है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? बाजार की मांग और आपूर्ति व्यष्टि अर्थशास्त्र का एक घटक होता है। व्यष्टि अर्थशास्त्र का मतलब होता है दोस्तों माइक्रो इकोनॉमिक्स। समष्टि अर्थशास्त्र राष्ट्रीय आय से संबंधित जानकारी प्रदान करता है, यानी मैक्रो इकोनॉमिक्स की बात यहाँ पर की जा रही है। तो यहाँ पर दोनों ही स्टेटमेंट सही है। क्यों कह रहा हूं? क्योंकि जो माइक्रो इकोनॉमिक्स होती है वो कंज्यूमर का जो है कि बिहेवियर जज करती है। It means कि उपभोक्ता के स्तर पर किस चीज की आपूर्ति की मतलब मांग की जा रही है और जो उपभोक्ताओं के बीच में जो कंपनियां हैं वो किस प्रकार की सप्लाई करते हैं। तो कहने का मतलब हो गया कि बहुत ही ग्राउंड लेवल पर जाके ऑब्जर्वेशन करती है, जिसलिए हम इसको माइक्रो इकोनॉमिक्स कहते हैं, जो कि व्यष्टि के तौर पे व्यापक स्तर पे इसका ऑब्जर्वेशन करती है। और समष्टि में क्या होता है, जो नेशनल इनकम हो गया, इन्फ्लेशन हो गया, या फिर मनी एंड बैंकिंग हो गया, या राजकोषीय घाटे, इन सब की जो इंफॉर्मेशन होती है वो आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र के अंतर्गत कवर किया जाता है, जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट जो है कि संस्थाएं, रेटिंग एजेंसी, इनका सहयोग किया जाता है। तो इस आधार पे आप सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। तो व्यष्टि और समष्टि में एक छोटा सा मैंने बहुत माइन्यूट सा अंतर आपको बताया है, बिल्कुल समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर टू, कैलिफोर्निया स्थित सिलिकॉन वैली अर्थव्यवस्था निम्नलिखित में से किस क्षेत्र का उदाहरण है? तो जो सिलिकॉन वैली है वो एक तरीके से किसका है? क्या द्वितीयक, प्राथमिक, चतुर्थ, तृतीयक, जो भी पूछा जा रहा है। तो आप देखोगे यहाँ पे फोर्थ स्तर पे आएगा। क्यों मैंने कहा? क्योंकि देखो जो फर्स्ट स्तर पे होती है प्राइमरी सेक्टर किसे कहते हैं? एग्रीकल्चर, माइनिंग या प्राकृतिक जो संपदा होती है उससे जो उत्पादन होता है। सेकेंडरी होता है आपका इंडस्ट्री, जहां पे रॉ मटेरियल को क्या किया जाता है, एक निर्मित किया जाता है वस्तु के रूप में, गुड्स के रूप में।
और जो थर्ड नंबर पे होती है, जो टर्सरी सेक्टर होता है, उसमें सर्विसेज होती है, जैसे आपकी बैंकिंग सर्विस हो गई, टीचिंग सर्विस हो गई, या फिर परिवहन सर्विस हो गई, ट्रांसपोर्ट सर्विस हो गई। इसलिए आप देखोगे ट्रकों पे लिखा होता है ट्रांसपोर्ट सर्विस, तो ये टर्सरी सेक्टर होता है। लेकिन उसके भी आगे जो आपकी मोबाइल टेक्नोलॉजी है, क्रांति आती है, जिसे डिजिटल क्रांति कहते हैं, वो फोर्थ सेक्टर से संबंधित है। और सिलिकॉन वैली में क्या होता है, मुख्य रूप से जो सिलिकॉन चिप वगैरह होती है, इन सबसे यानी मोबाइल इंडस्ट्री से ज्यादा संबंधित है, it means की टेक्नोलॉजी से, इसलिए इसको फोर्थ सेक्टर में रखा जाता है। इसको आप सर्विस सेक्टर में मत रखना बिल्कुल भी। अगला प्रश्न है यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा कारक आय का घटक नहीं है? निर्यात, पूंजी, श्रमिक, उद्यम। अब यहाँ पर आप इस तरीके को बिल्कुल मत समझना कि जो आय का कारक पूछा जा रहा है यानी आय का घटक, तो आपने अर्थव्यवस्था में पढ़ा होगा कि उत्पादन के छह फैक्टर होते हैं, या यूं कहूं कि आय के जो वो सॉरी उत्पादन के चार घटक होते हैं या आय के चार घटक होते हैं जिनसे पूरी अर्थव्यवस्था चलती है, जिसमें आपका आता है भूमि, श्रम, पूंजी और उद्यमिता, एंटरप्रेन्योरशिप। भूमि पे क्या होता है, भूमि को कैसे प्रॉफिट होता है, जो उस पर लगान मिलती है या जो उस पर किराया मिलता है। अब जैसे कोई इंडस्ट्री है, अगर वो किसी जगह पे रेंट पे ली गई है तो कहीं ना कहीं भूमि के मालिक को क्या हो रही है, इनकम हो रही है रेंट के रूप में, लगान के रूप में। और श्रमिक की बात करेंगे, श्रम जो लेबर है वो अपना श्रम बेच रही है यानी फैक्ट्री में काम कर रही है, तो बदले में उसे वेतन मिल रहा है, तो ये हो गया। तीसरा पूंजी, it means कि जो कैपिटल इन्वेस्टमेंट होता है जिसमें आपका मनी और टेक्नोलॉजी दोनों ही इन्वेस्टमेंट हो रहा है, तो बदले में उसे रिटर्न मिल रहा है। और जो एंटरप्रेन्योरशिप होती है, जो उद्यमिता होती है, उसमें उसे लाभ मिलता है। तो ये चार मुख्य फैक्टर होते हैं आय के या उत्पादन के घटक के रूप में, या अर्थव्यवस्था के चार प्रमुख घटक होते हैं। तो इसमें आपका निर्यात नहीं होगा दोस्तों, क्योंकि हम जो एक्सपोर्ट करेंगे उस पर हमें बेनिफिट तो होगा, प्रॉफिट तो होगा, पैसा तो कमाएंगे, लेकिन वो कहीं ना कहीं इसी के अंतर्गत आ जाएगा, इंडस्ट्री वगैरह के अंतर्गत ही। तो ये मुख्य रूप से अलग हो जाता है, तो ए ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट है, मूल्य ह्रास को समायोजित करने के पश्चात एक देश के निवासियों द्वारा उत्पादित तैयार वस्तुओं और सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को क्या कहा जाता है? मूल्य ह्रास अगर हमने ऐड कर लिया, डेप्रिसिएशन जिसको हम लोग कहते हैं, तो ये हो जाएगा आपका नेट नेशनल प्रोडक्ट। यानी कि आप ध्यान देना कि जो नेट हो गया, अगर मैं कहूं, आप यहाँ पे देख सकते हो कि एनएनपी की बात कर रहा है ये, ये क्या किसकी बात कर रहा है, एनएनपी। और इससे पहले होता है आपका जीएनपी। अब जैसे ग्रॉस से अगर आपको नेट पे आना होता है तो इसमें से माइनस करना होता है किसको, डेप्रिसिएशन को, जो आपका वैल्यू ह्रास हुआ है उसको माइनस कर लीजिए। तो ग्रॉस से डेप्रिसिएशन जब माइनस करेंगे तो नेट पे आ जाएंगे, तो नेट नेशनल प्रोडक्ट जिसमें हमने मूल्य ह्रास भी समायोजित कर लिया। और अगर मैं कहूं कि मुझे एनएनपी से जीएनपी पे आना है, it means कि वैल्यू को बड़ा करना है, क्योंकि एनएनपी कम होता है जीएनपी से। ग्रॉस हमेशा जो है, जब आप जॉब कर रहे हो या प्राइवेट सेक्टर में या गवर्नमेंट सेक्टर में, तो जॉब जो करते हैं आपकी फैमिली में कोई करता है तो आपसे पूछी जाती है कि भाई आपकी ग्रॉस सैलरी कितनी है, तो वो कहता है मेरी सत्तर हजार रुपये ग्रॉस सैलरी है। फिर वो कहता है लेकिन मुझे इन हैंड केवल पचपन हजार रुपये मिल रही है, पंद्रह हजार रुपये कट जाती है। तो इन हैंड का मतलब उसको नेट पेमेंट कितनी मिल रही है उसके अकाउंट में, तो पचपन हजार मिल रही है। It means कि पंद्रह हजार वैल्यू डेप्रिसिएशन हो गया, चाहे उसमें टैक्स पेमेंट किया या किस्त कट गई या जो भी चीजें हैं एनपीएस वगैरह, तो it means कि ग्रॉस की वैल्यू हमेशा अधिक होती है। तो भाई ग्रॉस से नेट पे जाना होता है तो माइनस करते हैं डेप्रिसिएशन को, अगर नेट से ग्रॉस पे आना होता है तो डेप्रिसिएशन को ऐड करते हैं। क्लियर हो गई बात। तो यहाँ पे बी ऑप्शन is correct हो जाएगा क्योंकि हमने मूल्य ह्रास को भी समायोजित कर लिया, तो it means कि बी ऑप्शन is correct हो जाएगा। नेक्स्ट आपका है, नाबार्ड की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई थी? बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, नाबार्ड की स्थापना, और कई बार ये पूछा जाता है, ये एक बार नहीं दोस्तों कई बार पूछा गया है। तो बी शिवरामन जी की समिति पर इनकी सिफारिश पे किया गया था। और आपको एक ही चीज पता रहती है, वो रहती है कि 1982, 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना की गई थी। लेकिन मैं कहता हूं कि इसमें दो चीजें और याद कर लो। पहला, इस समिति का जो गठन किया गया था वो आरबीआई के द्वारा किया गया था नाइन, 1979 में, 79 में गठन किया गया। दूसरा, इसके लिए एक अधिनियम बनाया गया था जिसका नाम था राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक अधिनियम 1981। उस अधिनियम के बाद ही 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना होती है। तो हमेशा एक ही चीज मत रटो कि नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 शिवरामन समिति, उसमें ये रटो कि शिवरामन समिति कब स्टैब्लिश हुई और कौन से अधिनियम से इसकी स्थापना हुई। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सकल राष्ट्रीय खुशहाली के स्तंभ हैं? सकल राष्ट्रीय खुशहाली का मतलब क्या होता है दोस्तों? मतलब कि ग्रॉस नेशनल हैप्पीनेस, यानी कि हमारे देश में किसी भी स्तर पे हैप्पीनेस कितनी है, तो उसमें पूछा जा रहा है कि कौन कौन से इसके स्तंभ होते हैं। ठीक है, तो अब हम इसको देख लेते हैं जरा कूट के माध्यम से यहाँ पे दिया हुआ है। तो कूट अगर आप देखोगे तो इसका हो जाएगा 1 और 2, यानी आप देखोगे यहाँ पे तो सुशासन आएगा, पर्यावरण आएगा। हालांकि इसके दो और एस्पेक्ट आते हैं, ये दोनों तो नहीं होते हैं, महिला सशक्तिकरण राजनीतिक ये नहीं होते। इसके साथ ये पूछा जाता है कि आप अपनी संस्कृति का कितना संरक्षण कर रहे हो, it means कि आप अपनी संस्कृति को कितना इन्हांस कर रहे हो। और दूसरा सतत समतामूलक सामाजिक आर्थिक विकास, it means कि सस्टेनेबल लेवल पे जो है कि सोशियो इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात की जाती है। तो दो ये हो गए, दो ये हो गए, तो चार फैक्टर इसमें पूरे होते हैं, तो इसलिए यहाँ पर हमारा आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन 1 और 2। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा पंचवर्षीय योजनाओं 5 ईयर प्लान से संबंधित है? आठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान भारत विश्व व्यापार सदस्य का संगठन मतलब संगठन का सदस्य बना था क्या? तो मैं कहूंगा बिल्कुल सही बात है। दूसरा, 11वीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य विषय तीव्र गति से और अधिक समावेशी विकास था। तो पहले हम आपको बताते हैं आठवीं पंचवर्षीय योजना कब थी। तो भाई आठवीं पंचवर्षीय योजना थी 1992 से 1997। और आपको पता होना चाहिए कि डब्ल्यूटीओ की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी 1995 में। जो गैट का अधिनियम चलता था जिसको हम लोग कहते थे गैट, यानी कि यहाँ पे general agreement trade and tariff पे, तो इसी को हटा के 1995 में जो है कि डब्ल्यूटीओ की स्टैब्लिशमेंट कर दी गई और डब्ल्यूटीओ में भारत भी सदस्य था उन्नीस सौ बानवे से निन्यानवे के बीच में। तो इसका मतलब आठवीं पंचवर्षीय आपको याद होनी चाहिए, पहला स्टेटमेंट से। दूसरा जो थी 2012 से 2017, 2012 से 2017, और यही हमारे यहाँ लास्ट पंचवर्षीय योजना भी थी, क्योंकि इसके बाद जब योजना आयोग को नीति आयोग में तब्दील किया गया 2015 में, तो उसके बाद से 5 ईयर प्लानिंग की सिस्टम को बंद कर दिया गया।
बल्कि नीति आयोग के द्वारा एक थ्री ईयर प्लान बनाया जाता है। कौन सा? एक थ्री ईयर प्लान होता है, एक सेवन ईयर प्लान होता है और एक फिफ्टीन ईयर प्लान होते हैं। ये तीन स्तर के प्लान बनाए जाते हैं नीति आयोग के द्वारा। फाइव ईयर वाला कॉन्सेप्ट खत्म हो गया। तो 2012 से 17 ये लास्ट थी और इसमें भी तीव्र गति से और अधिक समावेशी विकास की बात की गई थी, इसलिए फर्स्ट और सेकंड सही है। तो देखिए, मैं एक्स्ट्रा आपको जो फैक्ट हैं, जो कॉन्सेप्ट हैं, वो सारी चीजें बताते हुए चल रहा हूँ, लेकिन अगर आप ध्यान से उसको सुनते रहोगे तो कहीं ना कहीं आपके मैक्सिमम इकोनॉमिक्स के पॉइंट यहाँ से तैयार हो जाएंगे। अगला देखते हैं, मानव विकास सूचकांक यानी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पाकिस्तानी अर्थशास्त्री जो महबूब उल हक थे, भारतीय मूल के अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन, इन दोनों के संयोग से ही पहली बार उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में जो है कि इसको शुरू किया गया ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स। इन्होंने कहा कि मानव का विकास कितना हुआ इस पर भी हमें एक ऑब्जर्वेशन करना चाहिए, जिसमें चार फैक्टर इन्होंने लिए हैं। पहले मैं वो चीजें बता दूं, और सॉरी तीन फैक्टर, जिसमें आपकी आती है शिक्षा, जीवन प्रत्याशा और एक होती है आपकी पर कैपिटा इनकम, प्रति व्यक्ति आय कितनी है, शिक्षा कितनी है आपकी, यानी कितना आपने पढ़ा और भविष्य में कितनी आप पढ़ाई करने के योग्य हो। It means कि आपके पास पैसा है कि नहीं, ग्रेजुएशन करोगे कि नहीं, पोस्ट ग्रेजुएशन करोगे कि नहीं, हायर एजुकेशन पढ़ोगे कि नहीं, या केवल एट्थ पास करके ही छोड़ दोगे, ये चीज कैलकुलेट होती है। तीसरा इसमें जो है कि जीवन प्रत्याशा, लाइफ एक्सपेक्टेंसी, मतलब कि एक देश में अगर कोई व्यक्ति हेल्दी भोजन कर रहा होगा, हेल्दी एनवायरनमेंट में रह रहा होगा, तो नो डाउट वो अस्सी नब्बे साल जिएगा। और कोई एक ऐसा व्यक्ति जो किसी एक देश में बिल्कुल पुअर कैटेगरी में है, बहुत कुछ कम खाना खाता है, न्यूट्रिशन नहीं है उसके भोजन में, या यूं कहें कि एनवायरनमेंट वहाँ का नहीं है, दिल्ली जैसा बहुत पॉल्यूशन है, तो हो सकता है वो पचास साल में ही मर जाएगा। तो ये तीनों चीजें देखी जाती है कि मानव का विकास कितना हो रहा है। अब यहाँ पे बात करेंगे कि किसके द्वारा जारी किया था, तो यूनेप के द्वारा जारी किया था, जिसको हम लोग कहते हैं United Nation Environment, sorry UNDP, UNEP नहीं यूएनडीपी, ठीक है, ये रहा यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम, इसके द्वारा ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जारी की जाती है। और मैंने आपको बता दिया कि अमर्त्य सेन और महबूब उल हक इनके द्वारा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित संकेतकों में से कौन से बहुआयामी गरीबी का आकलन करते हैं? मल्टीपल जो मल्टी डायमेंशन पॉवर्टी इंडेक्स है, इसमें अगर हम बात करें तो कौन-कौन से फैक्टर लिए जाते हैं, तो आप देखोगे बाल मृत्यु दर होती है और दूसरा होता है इसमें हाइजेनिक या सैनिटेशन की बात की जाती है। तो ये इसमें इंपॉर्टेंट होते हैं दो और चार, बाल मृत्यु दर और ये। हालांकि इसको भी तीन अलग मुख्य कैटेगरी में बांटा गया है। एक होती है आपकी हेल्थ, ठीक है, और हेल्थ में आपका बाल मृत्यु दर और पोषण दोनों ही आ जाती है। दूसरा आपका होता है एजुकेशन, यानी कि एजुकेशन में आप कितना देख रहे हो, कितना स्कूली शिक्षा में। और तीसरा आता है आपका लाइफ स्टाइल। लाइफ स्टाइल में ही आपका जल, स्वच्छता, विद्युत, खाना पकाने की ईंधन, परिसंपत्ति, ये तीनों चीज। तो तीन ये मेजर फैक्टर होते हैं और इसको भी कैटेगराइज किया जाता है, इसलिए बी ऑप्शन is correct हो जाएगा, दो और चार। नेक्स्ट है, विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2023 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो भाई भारत की रैंकिंग की अगर हम बात करें तो 126वीं रैंकिंग है। कितनी है? 26वीं। अच्छा, इसको जारी कौन करता है? U N S D S N, यानी यूनाइटेड नेशन सस्टेनेबल डेवलपमेंट करके जो आता है, जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट करके, तो एस एन एस डी लिखना चाहिए था। संयुक्त राष्ट्र सतत विकास समाधान नेटवर्क द्वारा ये जारी किया जाता है और भारत की रैंकिंग इसमें 126 आई है। कितनी है? 126। अगले प्रश्न को देखते हैं। The planned economy for India बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है दोस्तों, इसको याद कर लेना। RO Exam में भी आपकी पुस्तक आई थी मैचिंग के लिए। The planned economy for India, इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो एम विश्वेश्वरैया साहब हैं, एम विश्वेश्वरैया। सतत विकास और आत्मनिर्भरता निम्नलिखित में से किस पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था? तो अभी हमने देखा था कि इससे संबंधित 11वीं पंचवर्षीय योजना थी और ये चौथी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत ये कहा गया था। चौथी का टाइटल क्या था? 1969 से 74। और इसी समय इंदिरा गांधी जी की गवर्नमेंट थी जिन्होंने सोवियत संघ के प्रति अपनी निष्ठा को दिखाया, या यूं कहें कि सोवियत संघ से अपने संबंधों को बहुत अच्छा बताया, और 1971 में उन्होंने नारा दिया था कि गरीबी हटाओ। तो इस तरीके से यहाँ पे सतत विकास और आत्मनिर्भरता की बात की गई थी। अगला पॉइंट है आपका, निम्नलिखित में से किसने सर्वोदय योजना प्रकाशित की? तो भाई सर्वोदय योजना जयप्रकाश नारायण जी से संबंधित थे, जबकि अगर मैं केवल बात करूंगा सर्वोदय कॉन्सेप्ट का कि सबका उदय, तो इसमें आ जाएंगे आपके एम के गांधी जी, यानी कि महात्मा गांधी जी ने सर्वोदय कॉन्सेप्ट दिया। लेकिन सर्वोदय योजना की अगर हम बात करेंगे तो जेपी नारायण जी ने दी थी। और इसी से संबंधित एक विनोबा भावे भी थे जिन्होंने सर्वोदय आंदोलन से संबंधित था। अगले प्रश्न को चलें, निम्नलिखित में से किसके द्वारा कृषि विपणन और किसान अनुकूल सुधार सूचकांक जारी किया जाता है? कृषि विपणन से संबंधित तो ये नीति आयोग ऐसे सूचकांक को जारी करता है, जिसमें कृषि बाजार सुधार, भूमि पट्टा सुधार और निजी भूमि पर वानिकी वगैरह, इन सभी से संबंधित कृषि विपणन और कृषि अनुकूल सुधार सूचकांक जारी किया जाता है। नेक्स्ट है आपका विश्व व्यापार संगठन। अभी मैंने आपको बताया कि डब्ल्यूटीओ की स्थापना गेट के बाद होती है उन्नीस सौ पंचानवे में, और भारत आठवीं पंचवर्षीय योजना में उन्नीस सौ बानवे से संतानवे के बीच में इसका सदस्य रहा था, तो इसलिए सी ऑप्शन इज करेक्ट हो जाएगा। अगले प्रश्न को देख लेते हैं, भारत की आकस्मिकता निधि किसके अधीन होती है? तो देखिए आर्टिकल नंबर 267, ठीक है, हालांकि मैंने पॉलिटी का जो शॉर्ट नोट्स था मतलब पीवाईक्यू, उसमें बाई मिस्टेक मैंने 266 बता दिया था, तो उसे मैंने करेक्ट कर दिया है, लेकिन ध्यान देना कि फिर से मैं करेक्ट कर दे रहा हूँ कि जो पॉलिटी पीवाईक्यू सीरीज मैंने चलाई थी उसमें आकस्मिकता निधि को मैंने क्या किया 266 कर दिया था, जो कि गलत है, 67 होना चाहिए। और ये किसके अधीन होती है? तो भारत के राष्ट्रपति के अधीन होती है। और इसमें जो है कि भारत के आकस्मिकता निधि की स्थापना की जाती है, और इसमें क्या होता है कि कभी जरूरत पड़ने पे तत्काल व्यय करने के लिए राष्ट्रपति इसको खर्च कर सकता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा केंद्र सरकार के वार्षिक वित्तीय विवरण की व्याख्या करता है? तो आर्टिकल नंबर 112, जिसको हम लोग आम भाषा में कहते हैं बजट, लेकिन संविधान में बजट शब्द का प्रयोग कहीं नहीं किया गया है, बल्कि शब्द क्या दिया है, वार्षिक वित्तीय विवरण, या इसे हम कह सकते हैं एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। अगर हम आर्टिकल नंबर 110 10 की बात करेंगे तो इसमें दोस्तों धन विधेयक की बात की गई है और धन विधेयक में किसी धन विधेयक की परिभाषा बताएगी कि कौन कौन से प्रोविजन धन विधेयक में आ सकते हैं। वहीं आर्टिकल नंबर 109 की अगर हम बात करेंगे तो इसमें धन विधेयक की प्रक्रिया दी गई है कि किस प्रकार से धन विधेयक को प्रस्तुत किया जा सकता है। केवल लोकसभा में 14 दिन राज्यसभा इस पर चर्चा कर सकती है और कुछ नहीं कर सकती है। आर्टिकल नंबर 117 की बात करेंगे तो इसमें एक होता है वित्तीय विधेयक, ठीक है, वित्तीय विधेयक या वित्त विधेयक कह सकते हो। और 123 में राष्ट्रपति की जो है कि क्या है, अध्यादेश की शक्ति है। क्लियर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस समिति की सिफारिश पर वर्ष 1921 में रेल बजट को आम बजट से अलग कर दिया गया था? तो ये थी आपकी एक्वर्थ कमेटी। कौन सी थी? एक्वर्थ कमेटी थी, जिसमें यह था कि रेल बजट और आम बजट अलग-अलग प्रस्तुत किया जाएगा। फिर उसके बाद कई सालों बाद रेल बजट और आम बजट दोबारा एक साथ प्रस्तुत किया जाना, लेकिन फिर अलग से जो है कि जब बीजेपी गवर्नमेंट आती है तो इसने फिर अलग कर दिया कि भाई रेल बजट और आम बजट अलग-अलग प्रस्तुत किया जाएगा। सॉरी, यहाँ पे बस इतना क्लियर कर लेना कि 1921 में जो एक्वर्थ समिति थी वो तो ठीक थी, लेकिन ये थोड़ी सी मिस्टेक हो गई कि 2017-18 में दोस्तों रेल बजट और आम बजट को इंक्लूड कर दिया गया था, यानी इंटीग्रेटेड कर दिया गया था। इसीलिए तो हम लोग केंद्रीय बजट में पढ़ते हैं कि रेलवे के लिए भी इतना बजट दिया गया। अभी हमने पिछले साल पढ़ा कि सबसे अधिक रेलवे बजट दिया गया, लगभग 40 अरब डॉलर के आसपास दिया गया था, सॉरी 40 अरब करोड़ यार। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन राजस्व व्यय में शामिल? अब राजस्व व्यय का मतलब क्या होता है? जहां पर आप जो है कि कर से प्राप्त करते हो वो हो गया राजस्व आय, और एक ऐसा व्यय जो आपको हर साल दिखाना पड़ता है, तो भाई इसमें ब्याज भुगतान हो गया, सब्सिडी हो गया, सरकार द्वारा प्रदत्त ऋण हो गया, जल आपूर्ति खर्च हो गया। अब इन चारों में अगर आप देखोगे तो कौन सा हो सकता है, तो आप देखोगे यहाँ पे 1 और 2 हो जाएगा, क्योंकि जो सरकारों के द्वारा ऋण दिया जा रहा है किसी को तो वो कहीं ना कहीं पूंजीवादी हो जाता है, क्योंकि ये आपका रिटर्न आ जाता है, जो पूंजीगत व्यय होता है उसके अंतर्गत इसे हम शामिल करते हैं। तो इसलिए आपका यहाँ पे ब्याज का भुगतान करना, सब्सिडी देना, ठीक, ये आपका इसमें शामिल हो जाएगा। जैसे वेतन पेंशन हो गया, सब्सिडी हो गया, रक्षा पुलिस, ये सभी चीजें इसमें आती हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपका, निम्नलिखित में से कौन सा पहला देश था जिसने औपचारिक रूप से जेंडर बजटिंग को अपनी बजट प्रक्रिया में शामिल किया? तो यहाँ पर हो जाएगा सही उत्तर ऑस्ट्रेलिया। अगर मैं जेंडर बजटिंग की बात करूं तो देखिए जेंडर बजटिंग का जो कॉन्सेप्ट था वो ये था कि महिलाओं के लिए एक अलग से जो है कि बजट की प्रक्रिया रहेगी और उनके लिए एक अलग से धनराशि को प्रस्तुत किया जाएगा। अभी हम लोग जो केंद्रीय बजट पढ़ते हैं उसमें सभी वर्ग के लिए होता है, फिर चाहे वो महिला हो चाहे पुरुष हो, या वो गरीब हो चाहे अमीर हो, वंचित हो, कैसा भी हो। लेकिन ऑस्ट्रेलिया ने जेंडर बजटिंग के द्वारा एक अलग से ही कॉन्सेप्ट दिया कि ये केवल और केवल महिलाओं के लिए, चाहे महिलाओं के स्वास्थ्य को हो, महिलाओं के रोजगार हो, महिलाओं की शिक्षा हो, महिलाओं का प्रशिक्षण हो, महिलाओं का कौशल हो, कुछ भी, तो पूरा का पूरा एक बजट महिलाओं के लिए अलग से दिया गया। तो इसी को हम जेंडर बजटिंग कहते हैं।
नेक्स्ट है लाफर वक्र या लैफर वक्र भी कह सकते हो, ये एक आलेखी है, जैसे आपका फिलिप्स वक्र हो गया, लाफर वक्र हो गया, तो ये किस चीज को दर्शाता है? तो ये आपका दिखाता है कर राजस्व और कर दर, यानी कि टैक्स का जो कर आय होती है यानी कि कर दर होती है और कर राजस्व। अब जैसे कहने का मतलब क्या हो गया, यहाँ पर आप समझिएगा, ठीक है, मैं यहाँ पे आपको लाफर वक्र के कॉन्सेप्ट को बता देता हूँ, तो आप ये जरा ध्यान से समझ लेना। इसमें ये कहा गया कि जैसे जैसे सरकार जो है कि टैक्स की रेट बढ़ाती जाएगी वैसे वैसे जो है कि टैक्स का कलेक्शन बढ़ता जाएगा, यानी कर का राजस्व बढ़ेगा, लेकिन एक पॉइंट पर आने के बाद टैक्स के कलेक्शन में कमी आएगी। फॉर एग्जाम्पल मैंने अगर कहा कि भाई यहाँ पे मैं टैक्स का कलेक्शन पे जो टैक्स रेट है मैं ले रहा हूँ डायरेक्ट टैक्स पे मान लीजिए फाइव प्रतिशत, तो आपने क्या किया, इतने लोगों ने जो है कि टैक्स का कलेक्शन किया, it means कि लोगों ने टैक्स भरा। फिर यहाँ पे आके मैंने कहा कि अब पंद्रह प्रतिशत लूंगा तो भी लोगों ने टैक्स भरा। फिर यहाँ पर आके मैंने कहा कि भाई अब जो है कि मैं पैंतीस प्रतिशत टैक्स लूंगा तो भी लोगों ने भरा। लेकिन अब मैं इसके ऊपर और अगर जाऊंगा, इसके ऊपर अगर मैं और जाऊं और कह दूं कि अब मुझे चालीस प्रतिशत जो, जो है कि टैक्स रेट चाहिए, ठीक है, तो क्या होगा, लोग अब टैक्स की चोरी करने लगेंगे, क्योंकि एक लिमिट तक ही तो आप किसी से टैक्स ले सकते हो ना। सारा का सारा अगर आप उनकी प्रॉपर्टी का या उनकी इनकम का टैक्स भी ले लोगे तो फिर आदमी के पास बचेगा क्या, इसलिए फिर वो करेगा टैक्स चोरी। तो यही होता है लाफर वक्र बताता है कि कर राजस्व और कर दर या यूं कहे कि टैक्स रेवेन्यू और टैक्स रेट में संबंध होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, फ्रिंज बेनिफिट टैक्स कब शुरू किया गया? फ्रिंज बेनिफिट टैक्स जो है कि वो कब शुरू किया गया? तो ये शुरू किया गया था दो हज़ार पाँच छह के बजट में। क्या होता है ये, अगर आप देखोगे कि जिसका भुगतान नियोक्ता द्वारा अपने कर्मचारियों को प्रदान किए गए लाभों के बदले में करना होता है, यानी जो कंपनी के होती है, मैंने कंपनी होती है, वो क्या करती है, जितना भी उसने अपने लाभ प्रदान करने थे, ठीक है, कर्मचारियों को, लेकिन उसकी जगह उसने क्या किया, फिर सरकार को टैक्स के रूप में दे दिया। इससे क्या होगा, सरकार जो है कि उन कंपनी के कर्मचारियों को कहीं ना कहीं योजना के तौर पे देगी। तो यही चीज होती है और ये पाँच छह के बजट में लाया गया था। हालांकि ये मैं ठीक नहीं मानता हूं, क्योंकि इसमें तो डायरेक्टली आप अपने कर्मचारियों को ही दे दो, चाहे बोनस देना हो, चाहे उनको रिवॉर्ड्स देने हो या उनकी इंक्रीमेंट करनी हो, आप डायरेक्ट कर्मचारियों को दीजिए ना, आप उसकी जगह क्या कर रहे हो, गवर्नमेंट को दे रहे हो। नेक्स्ट है, वस्तु एवं सेवा कर परिषद का गठन भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत किया गया? तो अब ये बात की जा रही है आपकी जीएसटी की। अगर मैं जीएसटी के बारे में थोड़ी सी जानकारी दूं तो एक सौ एकवां संवैधानिक संशोधन था, जिसको एक जुलाई, एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से लागू कर दिया गया टैक्स के लिए जीएसटी। और जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है जिसको हम लोग वस्तु और सेवाओं पर लेते हैं, जिसके लिए आपके आर्टिकल नंबर किसमें संशोधन किया गया था, टू सेवन नाइन ए के अंतर्गत एक जीएसटी काउंसिल बनाई गई। और जिस जीएसटी काउंसिल का जो अध्यक्ष होता है वो होता है हमारा वित्त मंत्री। कौन होता है? वित्त मंत्री। हालांकि जीएसटी काउंसिल में स्टेट के भी लोग जुड़े होते हैं, स्टेट के मिनिस्टर भी और स्टेट के सीएम भी इसमें, लेकिन अगर जो वोटिंग होती है वो आपका निर्णय होता है तीन बटे चार से। क्लियर।
नेक्स्ट है आपका FRBM act, financial responsibility and budget management, यानी राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन, एफआरबीएम एक्ट किस वर्ष लागू किया गया? तो एफआरबीएम एक्ट की बात करोगे तो 2003 में क्या होता है, लागू हो जाता है 2003 में, जिसमें होता है कि जो सरकारी व्यय में जो राजकोषीय अनुशासन है, फिस्कल डेफिसिट वगैरह, इसको सही करने की बात की जाती है कि कम से कम इस पे आप फोकस करिए और राजकोषीय घाटे को कम करिए। निम्नलिखित में से कौन सा वित्त आयोग के संदर्भ में सही है? यह भारतीय संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत संवैधानिक एक निकाय यानी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज है, बिल्कुल सही बात है। अरविंद पनगड़िया को सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष बनाया गया, बिल्कुल सही बात है। अगर मैं कहूं कि इससे पहले जो पंद्रहवें थे वो थे आपके एन के सिंह। अगर मैं पहले की बात करूंगा तो पहले कौन थे, तो उनका नाम हो जाएगा फर्स्ट का केसी नियोगी साहब। हालांकि मैंने इसको अलग से शॉर्ट नोट जो हम लोग क्लासेस चला रहे हैं घटना चक्र की, उसमें डिटेलिंग कर दी है कि फर्स्ट कौन था, सेकंड कौन था, फिर उसके बाद लास्ट के जो 14, 15 और 16। तो 15 आपको पता है एन के सिंह हो गए, 16 आपको पता है अरविंद पनगड़िया जी, 14 को याद कर लेना और हो सके तो 13 को भी, क्योंकि ये मैच करने के लिए कई बार आता है प्रश्न। तो यहाँ पर तो हो जाएगा सही आंसर इसका 25 का दोनों, क्योंकि दोनों ही बातें सही कही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से पंचवर्षीय योजना फाइव ईयर प्लान के संदर्भ में सही नहीं है? तो यहाँ पे भाई कौन सा सही नहीं है? भाखड़ा नांगल सिंचाई परियोजना की शुरुआत दूसरी पंचवर्षीय योजना में की गई, नाबार्ड की स्थापना आठवीं पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी और भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली की शुरुआत पांचवी पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई, गरीबी हटाओ छठी पंचवर्षीय योजना के दौरान की गई थी। तो अभी मैंने आपको पढ़ाया भी था, अगर आप देखोगे कि मैंने ये कहा था कि 1971 में जो है कि इंदिरा गांधी जी ने अपना एक समर्थन दिया और गरीबी हटाओ नारा दिया था। तो भाई ये तो थी आपकी पांचवी पंचवर्षीय योजना में। कौन सी पंचवर्षीय योजना में? पांचवी, तो फिफ्थ वाला होना चाहिए, तो ये तो इसका एक गलत हो गया। मैंने अभी नाबार्ड के बारे में आपको बताया था कि उन्नीस सौ बयासी में स्टैब्लिश हुआ था, और अभी जब मैंने डब्ल्यूटीओ का एक प्रश्न कराया था तो मैंने कहा था आठवीं पंचवर्षीय योजना 1992 से 1907 तक थी। तो अब इस आधार पर तो आठवीं पंचवर्षीय योजना लगभग 10 साल आगे थी नाबार्ड से, तो it means कि बी भी गलत। तो इसीलिए मैंने कहा ना, ऊपर के जितने भी स्टेटमेंट में व्याख्या बता रहा हूं वो चीज ध्यान से सुनोगे तो आगे आने वाले भी लगातार प्रश्न आपके सही होते जाएंगे। और भाखड़ा नांगल सिंचाई परियोजना की बात करेंगे तो पांचवी जो है कि पंचवर्षीय योजना में स्टैब्लिश होती है। तो सही कौन सा है दोस्तों? सही हो गया भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्रणाली, national highway authority of India, इसकी शुरुआत पांचवी पंचवर्षीय योजना में की गई थी। तो बस ये एकदम सही हो जाएगा, ठीक है, सी वाला ऑप्शन इस करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपका यहाँ पर, भारत में आर्थिक सुधार प्रभावी ढंग से कब लागू हुए? जो हम लोग कहते हैं ना कि जो एलपीजी वाला कॉन्सेप्ट आया था, एलपीजी गैस नहीं, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, यानी हमने अपनी अर्थव्यवस्था को क्या किया, एक मुक्त अर्थव्यवस्था की ओर चले, खुली अर्थव्यवस्था की ओर चलते हैं हम लोग। समाजवाद से हम उदारवाद की अर्थव्यवस्था की ओर आते हैं, जिसमें हमने देखा कि उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण को अपनाया। तो जिस समय नरसिम्हा राव जी की सरकार थी और मनमोहन सिंह जी जो है कि उस समय वित्त मंत्री थे, तो इन दोनों के मिला के कॉन्सेप्ट को हम लोग कहते हैं कि नरसिम्हा राव मॉडल, या यूं कहें कि मनमोहन राव मॉडल भी कहलाता है। और ये जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में ये प्रभावी हो जाता है। कब होता है? जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे में।
नेक्स्ट प्रश्न है आपका क्वेश्चन नंबर 28, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा केंद्रीय बजट 2023-24 के संबंध में सही है? हालांकि अगर मैं कहूं कि 24 और 25 का जो इंटरिम बजट आया है, इसके लिए मैं जो है कि आज या कल में एक पूरी डिटेलिंग क्लास बनाऊंगा और इसके साथ मैं इसमें यूपी बजट को भी इंक्लूड कर रहा हूं 24-25 और सेंट्रल बजट 24-25 दोनों को इंक्लूड करके मैं एक अलग से क्लास बनाऊंगा इसकी कल हैंड रिटन नोट्स में, जिसमें इंपॉर्टेंट फैक्ट के साथ हम सारी चीज़ों को कवर करेंगे, जहां से कोई भी प्रश्न फिर बाहर नहीं जाएगा। तो वीडियो कर देना लाइक और चैनल को फॉलो कर लेना, क्योंकि इस तरीके के अपडेट्स आपको मिलती रहेगी। लेटेस्ट बनाऊंगा जिससे आपको क्या है कि अगले 15 दिन में बार बार याद करते रहोगे, बजट के सारे क्वेश्चन यहाँ से सही हो जाएंगे। हालांकि 2023-24 की बात करें तो रक्षा मंत्रालय के आवंटन में सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि की गई है और खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय के प्रतिशत आवंटन में कमी की गई है। तो अब यहां पर आपको बताना है कि केवल दूसरा स्टेटमेंट सही है, ठीक है। प्रतिशत की बात की जा रही है यहां पर, तो यहां पर आप देखोगे कि पहला स्टेटमेंट भी सही है, रक्षा मंत्रालय के आवंटन में, ठीक है, रक्षा मंत्रालय सॉरी रक्षा मंत्रालय के आवंटन में सर्वाधिक प्रतिशत वृद्धि नहीं की गई है, बल्कि किसकी की गई, यही गलती आप लोग कर लोगे, रेल मंत्रालय, रेल मंत्रालय में कितनी की गई, 49% के आसपास वृद्धि की गई है। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। और दूसरे में जो है कि जो कमी की गई है लगभग लगभग 30% की कमी की गई है, तो दूसरा सही है, इसलिए बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अब आपको रक्षा और रेल मंत्रालय में बहुत छोटा सा अंतर दिखेगा, क्योंकि र से रेल, र से रक्षा, तो रेल मंत्रालय में सबसे अधिक वृद्धि हुई है, न कि रक्षा, तो इसलिए पहला स्टेटमेंट गलत था। अगला प्रश्न हो जाएगा आपका, सकल घरेलू उत्पाद अवस्फीति, यानी जिसको हम लोग इन शॉर्ट कह देते हैं जीडीपी डिफ्लेटर। जीडीपी डिफ्लेटर क्या होती है, ये किसको कैलकुलेट करती है? तो नॉमिनल जीडीपी और वास्तविक जीडीपी का अनुपात होता है। तो दोस्तों ऊपर होती है आपकी नॉमिनल जीडीपी, नीचे होती है आपकी रियल जीडीपी। और रियल जीडीपी में क्या होता है, एक बेस ईयर होता है, जैसे वर्तमान में 2011-12 को जो है कि बेस ईयर बनाया गया। नॉमिनल जीडीपी क्या होती है, जो करंट ECONOMY चलती है, जैसे कि 2023-24 चल रही है, तो इसमें और इसमें यानी 11-12 से लेके 23-24 तक में कितनी महंगाई बढ़ गई है, इसी को हम जीडीपी डिफ्लेटर के तौर पे कैलकुलेट करते हैं। रोलिंग प्लान कब आरंभ किया गया? तो भाई रोलिंग प्लान का मतलब होता है कि जब आपकी कोई 5 ईयर प्लान चल रहा होता है योजना आयोग के द्वारा जब चलाया जा रहा था पंचवर्षीय योजना, तो इसमें कौन सी ऐसी रोलिंग प्लान थी जहां पर उसको रोल करके मतलब दोबारा समेट के एक नए सिरे से शुरू किया गया। तो आपको याद होगा मोरारजी देसाई जी की जब गवर्नमेंट आती है तो इन्होंने जो चल रही थी रोलिंग प्लान के तहत जो पंचवर्षीय योजना उस समय चल रही थी जिसको खत्म होना था 1979 में, लेकिन उससे पहले ही 1978 में ही जो है कि उसको क्या किया गया, रोल्ड कर दिया गया और बी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अब यहाँ पे अगला प्रश्न करते हैं। हालांकि ये ध्यान रखना है कि जो रोलिंग प्लान चलाया गया था वो पांचवी पंचवर्षीय योजना के अंतर्गत था, वही योजना 79 में खत्म हो रही थी, लेकिन उसे पहले ही जो है कि रोल कर दिया गया, रोल आउट कर दिया गया। अगला प्रश्न है यहाँ पर, वाणिज्य बैंक किसके द्वारा विनियमित होता है? वाणिज्य बैंक या जो वाणिज्यिक बैंक होते हैं किसके द्वारा रेगुलेट होते हैं? तो भाई जो कमर्शियल बैंक होते हैं वो बैंकिंग विनियमन अधिनियम 1949 के तहत रेगुलेट होते हैं। अगर मैं कहता हूं कि आपको आरबीआई के स्ट्रक्चर में कोई सुधार करना है, जैसे उसकी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी को चेंज करना है या उसके डिप्टी गवर्नर की अपॉइंटमेंट प्रोसेस को चेंज करना है या गवर्नर के अपॉइंटमेंट प्रोसेस को चेंज करना है या फिर आरबीआई के अंतर्गत कोई भी पॉलिसी को चेंज करना है, तो इसके लिए आपको आरबीआई एक्ट 1934 में संशोधन करना पड़ेगा। लेकिन अगर कमर्शियल बैंक से रिलेटेड कोई प्रोविजंस है जिसमें सुधार करना है तो उसके लिए आपको बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में चेंजेस करने पड़ते हैं। क्लियर है ये बात? आगे देखते हैं अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक ने लीड बैंक योजना कब शुरुआत की थी? तो जो लीड बैंक थी वो 1969 में इसे शुरुआत की गई थी। असल में लीड बैंक में क्या था कि आरबीआई को पूरी तरीके से डेटा नहीं मिल पा रहा था एनपीए का, यानी कि नॉन परफॉर्मिंग एसेट, ऐसे एसेट जो परफॉर्म नहीं कर रही है। कहने का मतलब हो गया कि लोग जो है कि लोन ले लेते हैं 10 लाख, 20 लाख, 25 लाख, करोड़, 1-2 करोड़, और उसको रिटर्न नहीं करते हैं। और बैंक के कर्मचारी जब जाते भी हैं तो कुछ बाहुबली होते हैं जो भगा देते हैं उन्हें। ऐसे में क्या होता है, बैंक का वो एनपीए क्रिएट हो रहा होता है और इसकी वजह से वो पूरा का पूरा पैसा रिटर्न नहीं होता। तो ऐसे पे हर एक डिस्ट्रिक्ट में एक लीड बैंक को अपॉइंटमेंट किया गया और आपका काम था कि आप पूरे जिले के अंतर्गत जितने भी बैंक और उनमें कितना कितना लोन अभी कर्जे के रूप में है, लीड एनपीए के रूप में, उसको कलेक्ट करो और फिर उसके लिए एक अलग कंपनी स्टैब्लिश करके उसकी रिकवरी करनी थी। तो ये लीड बैंक की योजना थी जो 1969 में लाई गई थी। नेक्स्ट देखते हैं अगले पॉइंट को। अगला प्रश्न है आपका, भारतीय रिजर्व बैंक ने एस फोर ए पहल शुरू की थी। हालांकि ये तो अब खत्म हो चुकी है एस फोर ए। तो भारतीय रिजर्व बैंक ने एस फोर ए पहल का उद्देश्य क्या था? तो ये भी था वही दबावग्रस्त एन आस्तियों से निपटना। आस्तियों का मतलब आस्तीन का सांप नहीं, it means कि यहाँ पे एनपीए जो होता है इसके आगे आप स्ट्रेस्ड एनपीए लगा दो, यानी कि दबाव युक्त, जो किसी भी तरीके से अब पैसा रिटर्न होने की कोई गुंजाइश नहीं है। हालांकि अब इसका जो है कि प्रोविजन खत्म हो चुका है। प्रोजेक्ट सशक्त प्रस्तावित किया गया था। प्रोजेक्ट सशक्त की बात अगर हम करें तो ये आपका सुनील मेहता समिति के द्वारा प्रस्तावित किया गया था, जो कि पंजाब नेशनल बैंक के अध्यक्ष रह चुके थे और इनके नेतृत्व में कहा गया था प्रोजेक्ट सशक्त की बात करते हैं, जिसमें कि अगर 50 करोड़ रुपए तक का अगर कोई खराब ऋण है यानी कि एनपीए है और जो 90 दिनों की समय सीमा के अंदर बैंक स्तर मतलब बैंक स्तर पर किया जाएगा इसका मैनेजमेंट। अगर 50 से 500 करोड़ तक का है तो उसको एनसीएलटी के द्वारा किया जाएगा, ठीक है। एनसीएलटी मतलब कि नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल जो होती है, तो इसके अंतर्गत किया जाता है, जो 180 दिनों के अंतर्गत करेगी। और अगर फिर भी नहीं हो पाता फिर हम चलेंगे इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड की तरफ, आईबीसी की तरफ मूव करेंगे। नेक्स्ट है आपका, भारत में सहकारी बैंकों का जो शीर्ष निकाय है वो बताइए। तो नाबार्ड, ध्यान देना सरकारी नहीं पूछा जा रहा है और आप आरबीआई लगा के चले आओ, सहकारी बैंक पूछी जा रही है यानी कि कोऑपरेटिव बैंक पूछी जा रही है, जो कि कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था को सुधार करने के सबसे बड़े साधन माने जाते हैं। और कृषि और ग्रामीण अर्थव्यवस्था में सुधार करने का जो सबसे शीर्ष निकाय होता है वो होता है नाबार्ड। नाबार्ड के द्वारा ही निचले स्तर पर पूरा पैसा पहुंचाया जाता है ताकि ग्रामीण स्तर और कृषि स्तर का सुधार हो सके। तो नाबार्ड लगा के आना है।
फिर यहाँ पर हम देखते हैं अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा मुद्रा या मुद्रा आपूर्ति मूल्यांकन के संबंध में सही है? तो आरक्षित मुद्रा के अंतर्गत केंद्रीय बैंक द्वारा रखी गई मांग जमा और अन्य तरल आस्तियों के साथ सिक्के व मुद्रा भी सभी भौतिक धन शामिल हैं। संकुचित मुद्रा के अंतर्गत जनता के पास मौजूद सभी मुद्रा नोट शामिल हैं। अब यहाँ पे आरक्षित मुद्रा का मतलब है reserve money includes physical money like coins, currency along with demand deposit and other liquid asset hold by the central bank. तो यहाँ पर बिल्कुल सही है, आरक्षित मुद्रा का मतलब कि जो रिजर्व बैंक के पास जितना भी जो है कि आरक्षित रूप में है, चाहे वो आपका मांग जमा हो या फिर तरल आस्ती हो या आपने एफडी कर रखी हो, हर एक तरीके की चीजों को इसमें शामिल कर लिया जाता है। और संकुचित में क्या होता है, जितना जनता के पास होता है। तो इस आधार पे आप देखोगे कि एक और दो दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं। अगला प्रश्न है आपका, वह औसत दैनिक शेष जिसे एक अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक को रिजर्व बैंक के पास बनाए रखना पड़ता है कहलाता है। ध्यान देना सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि दैनिक की बात की जा रही है तो दैनिक की बात की बात करेंगे तो इसे हम लोग कहते हैं सी आर आर, ठीक है, सी आर आर, जिसको बैंक जब कंप्लीट करता है तो कहता है ना कि आफ्टर क्लोजिंग फोर पीएम के बाद, यानी चार बजे के बाद हम कोई भी लेन देन नहीं करेंगे, चार बजे तक जिस भी कस्टमर को लेन देन करना वो आके कर ले। ऐसा होता है अक्सर, आप सभी में लोग गए होंगे बैंक तो सबको ये चीज फेस करनी पड़ी होगी। चार बजे के बाद क्या होता है, मैनेजर और जितना स्टाफ होता है पूरे दिन भर की कैलकुलेशन करता है, पूरे दिन भर की जो है कि अकाउंटिंग करता है। उसके बाद जितना भी अमाउंट होता है उसका डेली का लगभग जो है कि डेली का मैं कह रहा हूँ 4.5%, ध्यान देना 4.5% को आरबीआई के पास रिजर्व रखता है। अब वो आरबीआई को भेजता है कि नहीं भेजता उसके लिए एक अलग ब्लॉक होता है उसमें और उसी वो सेव करता है। ये ऐसा इसलिए होता है कि अगर आप ये डेली का पैसा नहीं रखोगे तो इससे नुकसान क्या होता है कि अगर किसी समय बैंक अचानक दिवालिया हो गया तो उसके पास कुछ सेविंग तो होनी चाहिए ना, तो वो यही सेविंग होती है। और एक और प्रश्न है, इस पे एक प्रश्न बनता है कि क्या इस पे ब्याज मिलता है आरबीआई के द्वारा? तो बिल्कुल नहीं मिलता, ब्याज इस पे कोई भी आरबीआई बैंक नहीं देता है, ठीक है। एसएलआर की बात करेंगे तो एसएलआर जो है कि लगभग 18 पॉइंट या लगभग 18% ही होता है दोस्तों, वर्तमान में 18% के आसपास ही होता है। और हालांकि इस पे ब्याज मिलता है, इस पे ब्याज मिलता है। रेपो रेट क्या होती है? रेपो रेट ये होती है कि जिस रेट पर, जिस रेट पर आरबीआई वाणिज्यिक बैंकों को धन देता है, या जैसे मान लो कि भाई वाणिज्यिक बैंक एसबीआई गया, पीएनबी गया और आरबीआई से कहा कि मेरे पास पैसा नहीं, मुझे जो है कि 10 करोड़ रुपए दे दो। आरबीआई कहता है ठीक है ले जाओ, लेकिन मैं बदले में तुमसे 5% अधिक लूंगा, ठीक है, कितने लूंगा? 5% अधिक। तो ये जो 5% अधिक आरबीआई ले रहा है, क्योंकि आरबीआई ने तो रेट फिक्स की ना, तो इसी को हम कहते हैं रेपो रेट। क्लियर। नेक्स्ट है आपका खुले बाजार का परिचालन यानी ओएमओ, ओपन मार्केट ऑपरेशन। ये सामान्यतः प्रतिभूतियों से संबंधित होता है, जहां पे आरबीआई खरीदती है बेचती है बैंकों के माध्यम से। तो ये हो जाएगा खुले बाजार में सरकारी प्रतिभूतियों का क्रय और विक्रय करना, तो ये ए ऑप्शन हो जाएगा। जो आपके सिक्योरिटी बॉन्ड्स होते हैं उसको जो है कि बैंकों के द्वारा बेचा खरीदा जाता है, लेकिन उसमें आरबीआई की सबसे बड़ी भूमिका होती है। नेक्स्ट है एमसीएलआर यानी कि मार्जिनल कॉस्ट लेंडिंग रेट जो होती है, लेंडिंग रेट यानी कि सीमांत लागत आधारित ऋण निर्धारित करने वाले कारक क्या होते हैं। तो इसमें आपका हो जाएगा निधि की सीमांत लागत, परिचालन लागत, नगद आरक्षित यानी सीआरआर में वहन मूल्य और ट्रेनर प्रीमियम। होता क्या है तो इसका सी ऑप्शन हो जाएगा वन टू थ्री। यानी एमसीएलआर का मतलब होता है कि जब भी कोई बैंक आपको ऋण देती है, अब जैसे आप पर्सनल लोन लेने जाते हो तो बैंक कहती है आपको मैं ग्यारह प्रतिशत पर ही दूंगी, या अगर होम लोन लेने जाते हो तो वो कहती है भाई मैं एट पॉइंट फाइव प्रतिशत पे दूंगी, कार लोन लेने जाते हो तो seven five five seven point five प्रतिशत पे दूंगी। तो ये जो रेट तय होती है ना, इसी को हम कहते हैं एमसीएलआर, जिसके अंतर्गत तो इस रेट में ये सारे खर्चे निकालता है, यानी marginal cost of funds, operating cost, फिर उसका सीआरआर में जो वहन मूल्य और ट्रेनर प्रीमियम, ये सभी कॉस्टिंग ही इसमें इंक्लूड होती है, इसलिए इसको हम एमसीएलआर कहते हैं। अगला पॉइंट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा मौद्रिक नीति समिति यानी एमपीसी, ठीक है, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में सही है। यह नीतियों हेतु मानक ब्याज दरें तय करता है। इसके सभी सदस्यों की नियुक्ति आरबीआई गवर्नर के द्वारा की जाती है। तो अब यहां पर आपको कंफ्यूज करेगा ये स्टेटमेंट, तो ध्यान देना कि केवल और केवल पहला स्टेटमेंट तो सही है कि जो मानक ब्याज दरें उसको तय करता है, लेकिन सभी सदस्यों की नियुक्ति दोस्तों आरबीआई के द्वारा या आरबीआई गवर्नर के द्वारा नहीं होती। आरबीआई से नियुक्त सदस्य कौन होते हैं? तो एक तो होता है अध्यक्ष इस कमेटी का, और अध्यक्ष वो खुद स्वयं होते हैं गवर्नर के रूप में। दूसरा उप गवर्नर के रूप में एक व्यक्ति को नियुक्त किया जाता है, और तीसरा कार्यकारी निदेशक के रूप में। बाकी जो तीन सदस्य होते हैं उनको आरबीआई मतलब भारत सरकार के द्वारा नियुक्त किया जाता है। और ध्यान देना कि जो एमपीसी के सदस्य नॉमिनेट होते हैं वो फोर इयर्स के लिए होते हैं, क्योंकि एमपीसी में जो मेंबर होते हैं वो टोटल छह होते हैं, जिसमें से तीन जो है कि गवर्नर के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं और तीन आपके सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा नियुक्त किए जाते हैं। नेक्स्ट है सेबी की बात करें कि security exchange board of India, भारतीय प्रतिभूति विनिमय बोर्ड सेबी को किस वर्ष तक वैधानिक दर्जा दिया गया? तो भाई सेबी को दिया गया था 1992 में, इसे वैधानिक दर्जे के रूप में दे दिया गया था, जो सामान्यतः शेयर मार्केट वगैरह जो होती है ना उस पर काम करता है। और इसकी अगर पूरी तरीके से जानकारी आपको चाहिए सेबी के लिए तो आप एक मूवी देख लेना जिसका नाम मैं बता रहा हूँ मार्केट, सैफ अली खान की मूवी, काफ़ी अच्छी मूवी, बहुत कुछ समझ में आएगा और जो शेयर मार्केट से रिलेटेड जो लोग होंगे, जुड़े होंगे, उन्हें ये पूरी चीज़ पता चल रही होगी। नेक्स्ट है रुपए मूल्य वाले बंध पत्र यानी बॉन्ड जो भारतीय संस्थाओं द्वारा विदेशी बाजारों से धन जुटाने के लिए जारी किए जा सकते हैं उसे क्या कहलाता है? तो इसे हम लोग कहते हैं मसाला बॉन्ड। अब ये यहाँ पे मसाला मतलब हीरा, धनिया, प्याज मसाला नहीं करना है। इस मसाला बॉन्ड का मतलब है कि भारत सरकार जो है कि कोई बॉन्ड जारी करेगी और जिससे विदेशी संस्थाओं से हम पैसा निकाल सकेंगे विदेशी बाजारों से, तो इसे हम कहते हैं मसाला बॉन्ड। और भारत में सबसे पहले मसाला बॉन्ड जारी किया गया था केरल राज्य सरकार के द्वारा, केरल राज्य सरकार के द्वारा।
अगले प्रश्न को देखते हैं। केवल एक दिन के लिए, केवल एक दिन के लिए निधि प्राप्त करने वाले बाजार को क्या कहा जाता है? तो इसको कहते हैं term money market, term money market. अब जैसे क्या होता है, कभी-कभी आप भी अपने दोस्तों से कहते हो भाई बस मुझे एक दिन के लिए पैसे दे दे, मेरे घर से पैसे एक दो दिन में आ जाएंगे, मुझे आज जरूरत है सख्त, तो आप उसे एक दिन के लिए पैसा दे देते हो। एक दिन का मतलब आप अगले दिन उससे उसी समय के बाद मांग लेते हो भाई मेरे को पैसा दे। तो ये टर्म हो गई इसमें कि आपको रिटर्न आ जाना है, ठीक है। सॉरी, इसका 43 का हो जाएगा कॉल मनी। जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया वो कॉल मनी कहलाता, टर्म नहीं, ये गलत हो गया। कॉल मनी मार्केट इसको कहते हैं, जो एक दिन के लिए होता है, जो मैंने आपको बताया अभी। बाजार का वह प्रकार जिसमें शेयर मार्केट में या शेयर बाजार में गिरावट का रुख होता है तो उसे क्या कहते हैं? तो ध्यान देना कि इसको हम कहते हैं बेयर मार्केट या बियर मार्केट। अच्छा, बुल मार्केट और बियर मार्केट में बहुत सारा डिफरेंस लोग करते हैं, तो सीधी सी बात है, बुल मतलब होता है बैल। आप देखोगे शेयर मार्केट में बैल का सिंबल बना होता है, बैल जब अपने पे आता है तो बहुत तेज दौड़ता है, बहुत तेज दौड़ने का मतलब शेयर मार्केट बहुत तेजी से बूम कर रही है। और बियर मार्केट मतलब कि अक्सर आदमी ड्रिंक करके, बियर पी के या शराब पी के क्या होता है, सुस्त हो जाता है, यानी कि गिरता पड़ता रहता है, नाली में मुंह दिए रहता है, इसका मतलब उसकी स्थिति पतन की ओर जा रही है। तो बुल मार्केट, बियर मार्केट कर सकते हो। तो भाई जब गिरावट हो रही तो बियर, और बूम कर रहा है तो बुल हो गया। तो आप ऐसे भी जोड़ सकते हो इस कॉन्सेप्ट को। नेक्स्ट है उद्यम पूंजी, यानी कि जो आप देखोगे वेंचर कैपिटल को इस प्रकार परिभाषित किया जाता है। तो ये होता है स्टार्टअप कंपनियों को प्रदान किया गया वित्त। अब इसको समझ लेते हैं। जैसे मान लो कि कोई व्यक्ति है, अब जैसे आप ही हो, आपने स्टार्टअप लगाया और स्टार्टअप लगाने के लिए आपको चाहिए थे 5 करोड़ रुपए और आपके पास है केवल 1 करोड़ रुपए, और आप इस अभाव में 4 करोड़ की वजह से आप उस स्टार्टअप को बंद करने वाले हो। तो आप कोशिश करोगे यार कि कोई मुझे लोन दे दे, कोई मुझे इन्वेस्टमेंट कर दे कि ताकि जो भी प्रॉफिट होगा इक्विटी के रूप में वो मुझसे प्रॉफिट ले ले या जो है कि अपनी शेयर होल्डिंग ले ले। तो ऐसे में आपके सामने एक देवदूत के रूप में आते हैं इन्वेस्टर और उनको कहा जाता है एंजल, ठीक है। एंजल, एंजल मतलब देवदूत होते हैं, तो इन्हीं को कहा जाता है एंजल, जो है कि इन्वेस्टर होते हैं, और इनके द्वारा जो पैसा लगाया था उसी को हम कहते हैं वेंचर कैपिटल, क्योंकि वो एक जोखिम लगा रहे हैं एक ऐसे स्टार्टअप पे कि जिसके पास 1 करोड़ तो है लेकिन पता नहीं उसका फ्यूचर क्या होगा, तो 4 करोड़ रुपए का एक जोखिम लगा रहे हैं, ठीक है। तो वेंचर मतलब होता है जोखिम, तो इसी को हम एंजल इन्वेस्टर भी कह देते हैं और जो पैसा लगा रहे हैं उसको हम वेंचर कैपिटल कह देते हैं। तो ये हो गया स्टार्टअप कंपनियों को प्रदान किया गया वित्त। नेक्स्ट आपका है निम्नलिखित समितियों पर विचार करिए और उनको सही काल अनुक्रम में व्यवस्थित करना है आपको। तो अगर हम बात करें जैसे अलग समिति की बात करें तो अलग समिति आपकी आती है 1979 में, फिर उसका लकड़वाला समिति की बात करेंगे तो 1993 में आती है, तेंदुलकर समिति की बात करेंगे तो 2009 में आती है, रंगराजन समिति की बात करेंगे तो 2012 में। तो 1 2 3 4 तीनों ही चारों ही क्रम से हैं और ये फर्स्ट ऑप्शन is correct हो जाएगा।
नेक्स्ट आता है एंजल के नियम के अनुसार एंजल्स लॉ क्या होते हैं? तो आय में वृद्धि के साथ खाद्य पदार्थों की खरीद के लिए आवंटित आय का प्रतिशत कम हो जाता है। अब यहाँ पे ये एंजल इन्वेस्टर अलग है, यहाँ पे एक एंजल व्यक्ति के द्वारा एक लॉ दिया गया था तो उसी को कहा जाता है एंजल्स लॉ। तो इसमें कहते हैं कि अगर आय में वृद्धि होगी तो खाद्य पदार्थों की खरीद के लिए आवंटित आय का प्रतिशत कम हो जाता है। जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती जाएगी वैसे वैसे जो खाद्य पदार्थों की खरीद में आप जितना पैसा खर्च करते थे उनका रेशियो कम होता चला जाएगा। नेशनल करियर सर्विस यानी कि राष्ट्रीय करियर सर्विस की शुरुआत की गई थी, तो किसके द्वारा की गई थी? तो ये श्रम और रोजगार मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी। हालांकि इसके द्वारा 2015 में जो है कि इसको शुरू किया गया था। गिनी गुणांक मापता है, भाई गिनी गुणांक क्या मापता है? तो ये आय की असमानता को मापता है, यानी इनकम इनइक्वालिटी को मेजर करता है गिनी गुणांक। नेक्स्ट है, श्रम की सीमांत उत्पादकता शून्य हो जाती है, कब हो जाएगी? प्रच्छन्न बेरोजगारी में। प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब होता है एक ऐसी बेरोजगारी जिसमें आप काम में तो लगे पड़े हो लेकिन कोई प्रोडक्टिविटी नहीं आ रही है। कैसे? जैसे धान के खेतों में या गेहूं के खेतों में सामान्यतः कृषि में ज्यादा देखने को मिलती है। अब गेहूं के खेत में मान लो कि कोई एक फैमिली मेंबर है, वो अपने चार लोगों के साथ खेती कर रहा है और वो कम से कम एक गेहूं की फसल के द्वारा एक क्विंटल जो है कि गेहूं का प्रोडक्शन कर रहा है। अब पता चला दो लोग और आ गए या उसी के फैमिली मेंबर जो बेरोजगार हो गए कोरोना में, वो घर आ गए और वो कृषि में लग गए क्योंकि उन्होंने कोरोना में जॉब छोड़ दी, तो ऐसे में वो कृषि में लग गए अपने परिवार के साथ। तो चार से बढ़कर होगा छह। भाई जब दो लोग एक्स्ट्रा आ गए तो कम से कम प्रोडक्शन बढ़ना चाहिए, लेकिन प्रोडक्शन कितना बढ़ा? एक क्विंटल पहले भी हो रहा था, अब एक क्विंटल पांच किलो हो गया, एक क्विंटल दस किलो हो गया। तो ये जो दस किलो का प्रोडक्शन हुआ ये कोई बहुत ज्यादा प्रोडक्शन तो है नहीं। तो ऐसी स्थिति में श्रम की सीमांत उत्पादकता जीरो हो जाती है, यानी आप काम तो कर रहे हो, प्रोडक्टिविटी तो कर रहे हो, लेकिन वो जीरो है, उसका कोई यूज नहीं हो रहा है। भाई एक क्विंटल तो वो लोग चार ही लोग मिलकर कर ले रहे थे, इससे बढ़िया आप दो लोग कुछ ऐसा काम करो जैसे दो तीन क्विंटल प्रोडक्शन होना चाहिए, तो वो चीजें हैं। तो इसी को हम कहते हैं प्रच्छन्न बेरोजगारी या छिपी हुई बेरोजगारी भी इसे हम कहते हैं। नेक्स्ट है, जब कीमतें दो अथवा तीन अंकों की दर से बढ़ती हैं तो इसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहते हैं गैलोपिंग इन्फ्लेशन। जैसे अभी अगर हम बात करें इन्फ्लेशन की, फॉर एग्जांपल अभी मान लीजिए जैसे आरबीआई कहती है ना कि इन्फ्लेशन जो होनी चाहिए फोर प्लस माइनस टू होनी चाहिए, यानी कि फोर प्लस अगर आप टू कर रहे हो तो इसका मतलब आपकी जानी चाहिए छः प्रतिशत महंगाई, या फिर फोर माइनस टू कर रहे हो तो इसका मतलब दो प्रतिशत महंगाई, यानी महंगाई आपकी जो होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए कीमतें दो से छह प्रतिशत के बीच में। तो ये हो गई सिंगल डिजिट। अगर वही महंगाई आपकी दस प्रतिशत, बारह प्रतिशत, चौदह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, सत्रह प्रतिशत इस तरीके से लेके नाइन्टी नाइन तक अगर जाती है तो वो टू डिजिट होती है, और नाइन्टी नाइन से मतलब हंड्रेड से शुरू करके वो लगभग ट्रिपल नाइन तक जाती है, क्योंकि हजार में तो जाएंगे फोर डिजिट। तो ये होती है आपकी गैलोपिंग, यानी कूदती हुई बहुत तेजी से भागती है, जिसमें रुपए की वैल्यू एकदम खत्म हो जाती है। जैसे श्रीलंका में देखने को मिला और भी अफ्रीकन देशों में ऐसा देखने को मिला था। तो सी ऑप्शन is correct होगा। नेक्स्ट है कोर इन्फ्लेशन। दोस्तों कोर इन्फ्लेशन कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। तो कोर इन्फ्लेशन की बात करेंगे तो मुद्रा स्फीति जिसमें अस्थायी मूल्य स्थिरता शामिल नहीं होती है, इसी को हम कोर इन्फ्लेशन कहते हैं। तो कैसे होता है, जैसे मान लीजिए यही यह अर्थव्यवस्था मुद्रास्फीति की प्रवृत्ति को भी दर्शाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिलिप्स वक्र किसके संबंध को दर्शाता है? अभी मैंने आपको ऊपर बताया था लॉफर वक्र, यानी कि वो इन जो आपकी टैक्स रेट है और टैक्स कलेक्शन या टैक्स रेवेन्यू, इसके बीच में संबंध दर्शाता है। लेकिन यहाँ पे आप देखोगे कि मुद्रास्फीति और बेरोजगारी के बीच में जैसे जैसे महंगाई बढ़ती जाएगी वैसे वैसे बेरोजगारी कम होती जाएगी, और जैसे जैसे बेरोजगारी बढ़ेगी वैसे वैसे महंगाई कम होगी। अब आप कहोगे सर ये तो आपने कुछ उल्टा रिलेशन बता दिया, तो जी बिल्कुल वही रिलेशन होता है। आइए मैं इसे आपको एक डायग्राम के माध्यम से समझा देता हूँ, यहाँ पे आप समझ लो। अब जैसे मान लो ये बेरोजगारी की रेट है, एम्प्लॉयमेंट लिख देता हूँ या रोजगार, और ये आपका इन्फ्लेशन रेट है। अब मान लीजिए कि अगर बेरोजगार व्यक्ति ज्यादा है, ध्यान देना, बेरोजगार व्यक्ति मान लो कि मैं कहता हूं कि यहां तक है बेरोजगार व्यक्ति, तो क्या इसके पास मनी है, पैसा है खरीदने के लिए कुछ भी नहीं? तो ऐसे में जो बाजार में जो सामान है दोस्तों वो यहाँ पे रेट अपना रखता है, और जब खरीदार ही कोई नहीं मिल रहा है तो हम क्या करेंगे, अपने रेट को कम कर देते हैं और कम करके बेच देते हैं। It means कि क्या होता है, प्राइस डाउन हो जाता है यहाँ तक, तो इसका मतलब कीमत कम हो गई। लेकिन अगर व्यक्ति के पास रोजगार है तो उसके पास क्या हो रहा है, पैसा अधिक आ रहा है, यानी कि एम्प्लॉयमेंट यहाँ तक आ गया, it means कि बेरोजगारी घट गई। तो जब लोगों के पास पैसा खरीद रहे हैं, मांग कर रहे हैं, तो मांग करने पे सामान्यतः क्या होता है, जो आपूर्ति करता होता है वो प्राइस को बढ़ा देते हैं, तो यहाँ पे महंगाई बढ़ जाती है। तो इसीलिए कहता है या तो आप महंगाई बढ़ा लो तो रोजगार अधिक दोगे, अगर आप बेरोजगारी बढ़ा लोगे तो महंगाई कम हो जाएगी। और ये इन्वर्स रिलेशन बताते हैं फिलिप्स वक्र के द्वारा, विरोधाभासी जिसे हम कहते हैं। समझ आ गई बात। नेक्स्ट है, औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक सीपीआई आईडब्ल्यू के संकलन की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? तो श्रम ब्यूरो के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की गई है? श्रम ब्यूरो के द्वारा की जाती है। नेक्स्ट, जब किसी एक अथवा पण्यों के अथवा पण्यों के एक छोटे समूह की कीमत में निरंतर समय अवधि में वृद्धि होती है जबकि अन्य वस्तुओं की कीमत में ऐसी कोई वृद्धि नहीं होती, तो इस घटना को क्या कहते हैं? तो इस घटना को दोस्तों क्या कहते हैं? तो इसको हम कहते हैं स्कीफ्लेशन। क्या होता है? स्कीफ्लेशन। नेक्स्ट है, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब की गई? तो भाई बहुत ही बेसिक प्रश्न है, लेकिन बहुत सारे लोग गलत कर देते हैं। 1 अप्रैल 1935 को की गई थी, आरबीआई एक्ट 1934 के अकॉर्डिंग की गई थी। नेक्स्ट है, वह स्थिति जिसमें मौद्रिक नीति विस्तारवादी होती है किंतु ब्याज दर में वृद्धि नहीं होती है, यानी कि जो मॉनेटरी पॉलिसी होती है वो तो एक्सपेंड करती है, मतलब कि उसको जो है कि एक्सपेंसरी किया जाता है, लेकिन उसमें ब्याज रेट में कोई वृद्धि नहीं होती, तो उसको हम कहते हैं लिक्विडिटी ट्रैप, ठीक है, तरलता जाल कहते हैं इसको हम। वाणिज्यिक पत्र क्या होता है? वाणिज्यिक पत्र के बारे में अब यहाँ पे पूछा जा रहा है, जिसको हम लोग कमर्शियल पेपर कहते हैं। तो ये कॉर्पोरेट घरानों द्वारा जारी एक अल्पकालिक सुरक्षा जिसकी परिपक्वता अवधि 7 दिन से लेकर 365 दिन तक होती है। कॉर्पोरेट घराने का मतलब हो गया कि जब व्यापारिक कंपनियों को कुछ लोन की जरूरत पड़ती है, यानी कि पैसे की जरूरत पड़ती है और बैंक उन्हें लोन नहीं दे रहा होता है, तो वो क्या करते हैं, बॉन्ड जारी करते हैं, जिसको हम लोग पेपर कहते हैं, कमर्शियल पेपर, जिसे आम पब्लिक जो है कि उसमें इन्वेस्ट कर सकती है और 7 से तीन दिन बाद उसे भुना सकती है, मतलब सात दिन से लेकर तीन सौ पैंसठ दिन का होता है, जिसमें एक साल बाद आप उसे भुनाओगे। जैसे मान लो मैंने किसी रिलायंस कंपनी में इन्वेस्टमेंट किया कि भाई मुझे पांच लाख रुपए का मैंने कमर्शियल पेपर खरीद लिया, क्योंकि रिलायंस कंपनी को पांच लाख रुपए की जरूरत थी, मैंने खरीद लिया। बदले में रिलायंस कंपनी कहती है कि भाई एक साल बाद तीन सौ पैंसठ दिन बाद आपको साढ़े छह लाख रुपए मिलेंगे। कितने अधिक मिले? डेढ़ लाख रुपए अधिक मिले। लेकिन उसमें शर्त लिखी होती है कि जब कंपनी का प्रॉफिट भी होगा तभी तो वो देगी साढ़े छह लाख। तो कंपनी ने पांच लाख इन्वेस्ट किया, पचास लाख कमाया और डेढ़ लाख आपको इन्वेस्ट कर दिया। लेकिन मान लो कंपनी वहां घाटे में चलेगी पांच लाख रुपए के बाद भी, तो आपको डेढ़ लाख रुपए नहीं मिलेगा, तब आपको एक मिनिमम क्राइटेरिया थर्टी परसेंट जो अमाउंट होगा वो आपको मिल जाएगा। और इस तरीके से पांच लाख का जो थर्टी परसेंट बनता है वो डेढ़ लाख रुपए बनता है, केवल आपको उतना बनेगा। तो इसका मतलब क्या होगा कि वाणिज्यिक पेपर आपका एक रिस्क भी होता है, इसमें रिस्क भी क्रिएट होता है। इसीलिए मैक्सिमम लोग क्या होते हैं, गवर्नमेंट सिक्योरिटी में पैसा लगा देते हैं, लेकिन ट्रेडिंग वगैरह कंपनी में इन्वेस्टमेंट कम करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि फिर ऊपर नीचे करेगी मार्केट तो दिक्कत होगी। जैसे पेटीएम का हाल देखो, पेटीएम ने पहला जो है कि आईपीओ अपना बेचा था जो शेयर मार्केट में, वो सत्रह सौ पचास रुपए का बेचा था, आज उसकी कीमत केवल दो सौ रुपए रह गई। पेटीएम बंद हो रहा है, लोग बेच रहे हैं, मजबूर है, उनको लॉस हो रहा है पंद्रह पंद्रह सौ रुपए का एक एक बॉन्ड पे, और जिसने हजारों खरीदे होंगे तो सोचो उसको कितने लाख का नुकसान हो गया। तो इसी तरीके से मार्केट काम करता है। अब आते हैं अगले प्रश्न पे, क्षमता दृष्टिकोण यानी कि कैपेबिलिटी अप्रोच प्रस्तावित किया जाता है। तो भाई कैपेबिलिटी जो अप्रोच है वो कौन प्रस्तावित करता है? तो ये अमर्त्य सेन जी के द्वारा प्रस्तावित किया गया था। नेक्स्ट है, मुद्रास्फीति के दौरान देनदारों को लाभ होता है, लेनदारों को नुकसान होता है। अब यहां पर समझ लेना भाई, ये समझ लेना बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। यहां पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि देनदार का मतलब कौन हो गया? जो ऋणी, जिसने लोन लिया है, मान लो यू, यू मैं लिख देता हूं कि आप हो, और लेनदार कौन है? जिसको पैसे अपने वापस लेने हैं, अर्थात जिसने ऋण दिया, ऋणदाता, जिसको हम लोग कहते हैं बैंक, ठीक है। अब बताओ नुकसान किसे? मुद्रास्फीति में क्या होती है? वैल्यू की मनी कम हो जाती है। जो चीज आप एक हजार रुपए में खरीद सकते थे, महंगाई इतनी हो गई कि आप उसे पांच हजार में खरीद रहे हो, ठीक है। अब इसी तरीके से मान लो कि आरबीआई ने या किसी बैंक ने, एसबीआई ने मुझे पांच लाख रुपए दिए, आज दिए हैं मान लो, या आपको दे दिया आज दो हज़ार तेईस में, और आप पांच लाख रुपए में हो सकता है कि अपने घर के कुछ बेसिक सामान खरीद लो, लेकिन आपको रिटर्न कब करने हैं? आपको करना है भाई दो हज़ार तीस में। तो आपको लगता है कि दो हज़ार तीस में आप पांच लाख रुपए में उतना ही सामान खरीद पाओगे जितना आज खरीदोगे? आप कहोगे नहीं सर, आज तो हम पांच लाख रुपए में मान लो तीन आईफोन खरीद रहे हैं, हो सकता है दो हज़ार तीस में हम पांच लाख रुपए में केवल एक आईफोन खरीदेंगे। तो आपको नुकसान तो हुआ नहीं। किसको नुकसान हुआ? बैंक को। क्यों? क्योंकि आप तो दो हज़ार तीस में भाई पांच लाख रुपए ही तो रिटर्न कर रहे हो, आप छह लाख तो नहीं कर रहे हो। आपने भाई कमर्स एग्रीमेंट है कि पांच लाख रुपए में आपको दो हज़ार तीस में रिटर्न करूंगा, जबकि उस पांच लाख रुपए की अब वैल्यू कम हो चुकी है। अब उस पांच लाख रुपए में एक आईफोन आ रहा है, तीन नहीं आ रहा है, तो बैंक को नुकसान हो गया, यानी कि लेनदार को नुकसान हो गया और देनदार को प्रॉफिट है। तो इसको जरा ध्यान से समझ लेना, ठीक है, जिसको लेनदार को क्रेडिटर कहते हैं और देनदार को डेबिटर।
अगला पॉइंट है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा हॉट करेंसी के संबंध में सही है? तो हॉट करेंसी क्या होती है? हॉट करेंसी बाजार में आसानी से उपलब्ध होती है और दूसरी मुद्रा में विनिमय हो जाती है, जैसे आपका गिल्ट वगैरह होते हैं, ये सब चीजें। और चीनी रेनमिनबी और जापानी येन हार्ड करेंसी के उदाहरण है, बिल्कुल उदाहरण है, तो एक और दो दोनों सही हो जाएंगे। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा मुद्रा अवमूल्यन का प्रभाव है? यानी कि वैल्यू डेप्रिसिएशन जब होती है, यानी कि वैल्यू गिरती है। अब जैसे डॉलर के अपेक्षा भारत की जो करेंसी है उसकी मूल्य गिरते जा रहे हैं, भाई एक डॉलर आपको खरीदने के लिए आपको बयासी रुपए पेमेंट करना पड़ता है, तो ये तो नुकसान वाली चीज है, लेकिन कुछ लोगों को तो फायदा होता है। तो यहाँ पे पूछ रहा है क्या उसके प्रभाव पड़ सकते हैं? तो प्रभाव के तौर पे देखोगे निर्यात सस्ता हो जाएगा, मांग प्रेरित मुद्रास्फीति बनेगी और साथ में लागत जनित मुद्रास्फीति। यानी कहने का मतलब है कि निर्यात सस्ता हो जाता है, पहली चीज निर्यात सस्ता हो जाता है और मांग प्रेरित मुद्रास्फीति यानी डिमांड बढ़ने से और साथ में उसकी जो लागत लगती है वो भी मुद्रास्फीति बढ़ती है, तो ये इसका प्रभाव होता है। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक तीन चार यानी बी ऑप्शन is correct होगा। नेक्स्ट है विशेष आहरण अधिकार, जिसे हम एसडीआर कहते हैं, स्पेशल ड्राइंग राइट, ये कृत्रिम मुद्रा साधन है जिसे विकसित किया गया है। किसके द्वारा विकसित किया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा इसको डेवलप किया गया है। नेक्स्ट आता है, हम बात करेंगे, अच्छा इसमें अगर मैं एक चीज और बता दूं कि इसमें वैश्विक स्तर पे केवल कितनी मुद्राएं हैं? पांच मुद्राएं, जिसमें अमेरिका का डॉलर आता है, यूरो का जो है कि चीन आता है, सॉरी मतलब यूरो आती है, चीन की रेनमिनबी आएगी, जापान का येन आएगा और ब्रिटिश पाउंड स्टर्लिंग आएगा। तो ये पांच प्रकार की मुद्राएं इसमें होती हैं। नेक्स्ट आपका, निम्नलिखित कथनों में से कौन से व्यापार समूह और भारत के संदर्भ में सही है? भाई 2010 में दक्षिण एशियाई मुक्त व्यापार क्षेत्र साफ्टा की स्थापना हुई थी। दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्र संघ आसियान की स्थापना उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी। अब यहाँ पे ये पूछा जा रहा है स्टेटमेंट कौन सा सही है, तो केवल और केवल दूसरा स्टेटमेंट बताया जा रहा है कि सही है, क्योंकि साफ्टा की जो स्टेटमेंट है वो ये है कि 2006 में इसकी स्टैब्लिशमेंट हुई थी, न कि 2010 में। और जबकि आसियान की बात करूंगा तो आसियान की स्थापना 8 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को हुई थी और 5 संस्थापक देश थे, लेकिन आज वर्तमान में 11 देश हो चुके हैं, जिसमें 11वां देश जो जुड़ा है अभी हाल ही में तिमोर लेस्ते जुड़ा है, और तिमोर लेस्ते की राजधानी दिल्ली में, कहाँ पे? डी I L I, Delhi में जो है कि भारतीय वाणिज्य दूतावास ओपन करने की घोषणा मोदी जी के द्वारा की गई है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी रिपोर्ट वर्ल्ड बैंक के द्वारा जारी नहीं की जाती? हालांकि वर्ल्ड बैंक कई सारी रिपोर्ट जारी करता है, जैसे व्यापार सुगमता रिपोर्ट जिसे हम ईज ऑफ डूइंग बिजनेस कहते हैं, remittance report, world development report, लेकिन ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट इसके द्वारा जारी नहीं की जाती है। ठीक है, ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, ठीक है, जो कि आपकी आईएमएफ के द्वारा जारी की जाती है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के द्वारा जारी की जाती है। बाकी ये तीन जो रिपोर्ट है वर्ल्ड बैंक जारी करता है। नेक्स्ट आपका आएगा मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना, जो कि राजस्थान से शुरू की गई थी। तो अगर आप देखोगे ये 2015 में शुरू की गई, जिसमें सॉइल की हेल्थ पे आधारित जो है कि किसान कल्याण मंत्रालय ने शुरू किया था और इसमें जो है कि किसानों को सहायता दी जाती है। आकस्मिक रिजर्व समझौता किससे संबंधित है? यानी कि कॉन्टिजेंसी रिजर्व एग्रीमेंट, ये आपके ब्रिक्स से संबंधित है, ब्रिक्स देशों के बीच में इसको शुरू किया गया है।
नेक्स्ट यहाँ पे परियोजना और नदी है और इससे पूछा जा रहा है मिलान करने के लिए कि कौन सा सही नहीं है। जैसे काकरापार परियोजना तापी नदी पर है गुजरात के पास, शिव समुद्रम परियोजना कावेरी नदी पर है, निजाम सागर परियोजना मंजरा नदी पर है, लेकिन हीराकांड, हीराकुंड जो है परियोजना ये सतलज नदी पर नहीं है, बल्कि हीराकुंड किस पे आती है, महानदी पर आती है जो ओडिशा में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा शून्य बजट प्राकृतिक खेती यानी कि zero budgeting natural farming Z B N F इससे संबंधित सही बातें हैं। तो सही स्टेटमेंट की बात करनी है यहाँ पे, तो देखोगे इसे सर्वप्रथम कृषि विशेषज्ञ सुभाष पालेकर द्वारा प्रचारित किया गया, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ये रसायन मुक्त कृषि यानी कि इसमें केमिकल नहीं डाला जाता बल्कि जैविक खाद गोबर वगैरह इनका प्रयोग किया जाता है, ये भी सही है। यह पारंपरिक भारतीय कृषि पद्धतियों पर आधारित है। जैसे पारंपरिक मतलब पहले भारत में खेती कैसे होती थी, लोगों के पास जब केमिकल नहीं थे, पेस्टिसाइड नहीं थे, यूरिया नहीं था, डाई नहीं था, तो पहले लोग अपने पशुपालन के माध्यम से जो उनका गोबर था उनको खाद बनाते थे और खाद बना के ही तो उसका पेस्ट किया जाता था खेतों में। तो पारंपरिक भारतीय कृषि पर आधारित है। तो तीनों ही बातें यहाँ पर सही हो जाएंगी। अगला प्रश्न है एमपीडा, एमपीडा यानी समुद्री उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण का मुख्यालय निम्नलिखित में से किस राज्य में है? तो समुद्री निर्यात की बात करें, सी फूड जो निर्यात होता है, तो ये हो जाएगा केरल। केरल में जो है कि इसका है और इसको 1972 के अधिनियम द्वारा स्टैब्लिश किया गया था एमपीडा को। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश आर्थिक सर्वेक्षण 2023 के अनुसार वर्ष 2022-23 में शिक्षा के लिए कुल व्यय का कितना प्रतिशत आवंटित किया गया है? तो 13% आवंटित किया गया था। केलकर समिति, हालांकि यूपी बजट जो अभी 24-25 का आया, इसको मैं लेटेस्ट जो है कि बहुत डिटेल में आपको लोगों को पढ़ाने वाला हूं, एक से दो दिन में वो उसकी क्लास आ जाएगी जिसमें सेंट्रल बजट भी इंक्लूड रहेगा। केलकर समिति की बात करेंगे अगर हम, तो केलकर समिति आपके सार्वजनिक निजी भागीदारी मॉडल यानी कि जिसको हम लोग कहते हैं PPP, private public private partnership model के अंतर्गत इसको शुरू किया गया था और डॉक्टर विजय केलकर जो कि इनकी अध्यक्षता में इसको शुरू किया गया था 2015-16 के दौरान। भारतीय कपास निगम की स्थापना की बात की जा रही है तो भारतीय कपास निगम की जो स्थापना थी वो 31 जुलाई 1970 को की गई थी। ठीक है, भारतीय कपास निगम की स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय नवी मुंबई महाराष्ट्र में है। अगला प्रश्न है आपका 74, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा स्वामी विवेकानंद युवा सशक्तिकरण योजना के संबंध में सही है? तो यहाँ पर अगर हम बात करेंगे कि कौन सा इसका सही है तो आप देखोगे यह उत्तर प्रदेश सरकार की एक प्रमुख पहल है जिसका उद्देश्य राज्य के युवाओं को कौशल विकास और उद्यमिता के अवसर प्रदान करना है। वहीं उत्तर प्रदेश के वर्ष 2023-24 के बजट में इस योजना के लिए 3600 करोड़ रुपए आवंटित किए गए थे। तो दोनों ही बातें सही हैं कि पहली चीज यह युवा यूपी की योजना है और इसमें 23-24 में इसको लॉन्च कर दिया गया था 3600 करोड़ रुपए के साथ। अगला प्रश्न, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के लिए कितनी राशि आवंटित की गई थी? तो 1050 करोड़ रुपए आवंटित की गई थी।
भारत का पूर्ण रूप से जैविक राज्य कौन सा है? तो सिक्किम हमारा जो है कि पहला पूर्ण रूप से जैविक राज्य बन चुका है। नेक्स्ट देखते हैं, हालांकि 2015 में ये बन गया था। वित्त वर्ष 2022 में भारत का निर्यात कितना था? अब ये देखिए थोड़ा सा आर्थिक समीक्षा से प्रश्न है, तो 400 बिलियन अमेरिकी डॉलर से अधिक था। और ये चीज मैंने आपको करंट अफेयर्स में पढ़ा रखी है। करंट अफेयर्स की सीरीज आप लोग जरूर फॉलो कर लेना, वहां पे बहुत अच्छी तरीके से मैंने ई दृष्टि, वार्षिकी और घटनासार इन दोनों के मिक्स करके हैंड रिटन नोट्स में कंप्लीट किया है। अब यहां पर देखेंगे हम लोग अगला प्रश्न है, आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 के अनुसार 2021 में एफडीआई प्राप्तकर्ताओं में भारत का स्थान किस नंबर पे था? तो सातवें नंबर पे था। कितने नंबर पे था? सातवें नंबर पे था। लेकिन अभी जो रिपोर्ट आई है, रिपोर्ट आई है दोस्तों अंकटाड की, उसके अंतर्गत भारत कौन से स्तर पे आ गया है? भारत आठवें नंबर पे है। भारत आठवें नंबर पे, और कितना जो है कि यहाँ पे आया था तो उनचास अरब डॉलर जो है कि अमेरिकी डॉलर आया है, मतलब कि इन्वेस्टमेंट आया। मैंने ये भी पढ़ा रखा है आपको इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा मुख्य उद्योग है, कौन सा मुख्य उद्योग माना जाता है? इसको कोर इंडस्ट्री माना जाता है। तो कोयला, सीमेंट, उर्वरक, इस्पात, क्योंकि टोटल आठ प्रकार की जो इंडस्ट्रीज होती हैं उनको हम कोर इंडस्ट्री के रूप में जानते हैं। तो चार तो ये हो गई, पांचवी आप विद्युत लिख सकते हो, रिफाइनरी उत्पाद लिख सकते हो, साथ में प्राकृतिक गैस लिख सकते हो, कच्चा तेल, ठीक है। तो ये आठ प्रकार की जो है कि इंडस्ट्री होती है जिनको हम कोर इंडस्ट्री कहते हैं। तो ये डी ऑप्शन हो जाएगा कि चारों ही बातें सही है यहाँ पे। अगला प्रश्न एट्टी नंबर पे, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा राष्ट्रीय अवसंरचना पाइपलाइन एनआईपी यानी कि नेशनल जो है कि इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के संदर्भ में सही है? तो इसमें देखो, यह विकास को और अधिक समावेशी बनाते हुए बुनियादी ढांचा परियोजनाओं हेतु एक विकास मार्ग प्रशस्त करेगा। वित्तीय वर्ष 2020 से 25 के लिए एनआईपी में बुनियादी ढांचा परियोजनाओं हेतु निवेश राशि 100 लाख करोड़ रुपए से अधिक है। तो इसमें आप देखोगे सी ऑप्शन इस करेक्ट हो जाएगा, दोनों ही बातें यहाँ पे सही हैं। अगला प्रश्न है 81 नंबर पे देखते हैं, वित्त वर्ष 2022-23 में केंद्र सरकार के पूंजीगत व्यय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई थी? तो लगभग तिरसठ पॉइंट चार प्रतिशत की वृद्धि देखने को मिलती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन योजनाओं ने हालिया वर्षों में कनेक्टिविटी के सुधार में योगदान दिया? तो कौन सी योजना है? तो सागरमाला हो गई, भारतमाला हो गई, उड़ान हो गई। उड़ान जो है कि आपका फ्लाइट यानी कि एयरपोर्ट से संबंधित हो गई, और भारतमाला सागरमाला जो है वो आपके एक इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित है। और दूसरी जो है कि पत्तन कनेक्टिविटी, अगर मैं कहूँ सड़क कनेक्टिविटी की मैं बात करूं, जैसे हाईवे वगैरह जो बनते हैं, नेशनल हाईवे, स्टेट हाईवे, तो इसमें आपकी सड़क कनेक्टिविटी होगी। सागरमाला की बात करेंगे तो ये आपके जो कोस्टल रीजन के जो पत्तन बुनियादी हैं, जैसे पोर्ट वगैरह, बंदरगाह, इनको मेन हाईवे से कनेक्ट करने के लिए तैयार किया गया। और उड़ान आपका किससे संबंधित है? उड़े आम आदमी, वो है ना उड़े आम नागरिक, तो ये डी ऑप्शन हो जाएगा, सभी सही है। 83 प्रश्न क्या कहता है इसमें देखते हैं, सरकार भारत को लागत प्रभावी उत्पादन केंद्र बनाने के लिए बुनियादी ढांचे का विकास कर रही है, बिल्कुल सही बात है यहाँ पे। और रसद नीति 2022 का उद्देश्य लागत में कटौती करना, प्रतिस्पर्धा में वृद्धि करना और आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करना, बिल्कुल सही भाई। लागत में तो कटौती करेंगे, कॉम्पिटेटिवनेस बढ़ाएंगे, कंपटीशन बढ़ाएंगे और आर्थिक विकास करेंगे, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। दोनों ही बातें सही है और व्याख्या भी की जा रही है। नेक्स्ट है, भारत सरकार ने वर्ष 2022-23 में राजकोषीय चुनौतियों का समाधान किस प्रकार किया?
2022-23 में राजकोषीय चुनौतियों का समाधान किस प्रकार किया है? तो यहाँ पर आप देखोगे कि खाद्य और उर्वरक सब्सिडी में वृद्धि की गई है, ईंधन तथा आयात पर करों में कटौती की गई है। इस तरीके से इन्होंने राजकोषीय चुनौतियों का समाधान किया है, तो डी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट है, बैंकिंग क्षेत्र और पूंजी बाजार की बढ़ती पहुंच कहाँ परिलक्षित होती है? तो कहाँ परिलक्षित होगी? तो बीमा सेक्टर में दिखती है ये। अगले पॉइंट पे आते हैं, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा क्षेत्र और कुल व्यय का आवंटित प्रतिशत सुमेलित नहीं है? तो अभी देखिए 24-25 भी आ गया है, लेकिन 23-24 और 24-25 दोनों ही आपको तैयार होना चाहिए, क्योंकि आयोग पिछला एक साल का भी पूछा जा सकता है आयोग के द्वारा, क्योंकि आयोग बहुत खतरनाक ही काम करता है। तो यहाँ पे कौन सा सुमेलित नहीं? ग्रामीण विकास, क्योंकि ऊर्जा के लिए 6.7 प्रतिशत, स्वास्थ्य के लिए 7.3 प्रतिशत, कृषि के लिए 2.9 प्रतिशत। लेकिन अगर मैं बात करूं कि ग्रामीण क्षेत्रों के लिए या मतलब ग्रामीण विकास के लिए, तो इसके लिए 10 प्रतिशत नहीं बल्कि 5 प्रतिशत दिया गया था, इसलिए डी ऑप्शन गलत हो जाएगा। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 में निम्नलिखित में से कौन सा कर राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत होने का अनुमान है? यानी कि जहां से टैक्स का कलेक्शन सबसे अधिक होता है तो वो होता है राज्य की जीएसटी। सबसे अधिक स्टेट जीएसटी से ही हम लोग इनकम करते हैं और लगभग 38 प्रतिशत, ये भी मैंने पढ़ाया है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 प्रस्तुत किया? तो भाई सुरेश खन्ना जी हमारे वित्त मंत्री है, वही तो प्रस्तुत करेंगे। नेक्स्ट है 89 नंबर पे आप देखोगे यहाँ पे यूपी बजट 23-24 को पूरा कवर किया जा रहा है। उत्तर प्रदेश बजट 23-24 के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? 2023-24 में निजी ट्यूबवेल मालिकों की बिजली खपत पर सब्सिडी 50 प्रतिशत से बढ़ाकर 100 प्रतिशत कर दी गई। विभिन्न सिंचाई परियोजनाओं के लिए 50,000 करोड़ रुपए से अधिक बजट आवंटित किया गया है। तो इसमें केवल पहला ही सही है, दूसरा नहीं, क्योंकि 50,000 करोड़ रुपए नहीं बल्कि जो आवंटित किया गया वो है दस हजार नौ सौ बावन करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। नेक्स्ट है, उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 के अनुसार सकल राज्य घरेलू उत्पाद, जिसको हम लोग जी एस एस डी पी कहते हैं, यानी कि ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्शन, इसकी बात की जा रही है कि संबंध में जो राज्य का राजकोषीय घाटा था कितना था भाई? अगर हम इसकी बात करेंगे तो कितना था? 3.5 प्रतिशत। कितना? 3.5 प्रतिशत था। नेक्स्ट आपका आता है राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड यानी कि नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर है या इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो इसके हेडक्वार्टर की अगर हम बात करेंगे तो ये हो जाएगा आपका गुरुग्राम हरियाणा में। अच्छा, इसमें एक चीज और ध्यान देना कि ये जो राजकोषीय घाटा था स्टेट का 3.5 प्रतिशत, इसी की जो धनराशि थी वो थी चौरासी हजार आठ सौ तिरासी करोड़ रुपए, और जिसको सीधे सीधे RO Exam से पूछ लिया गया था, तो हो सकता है पीसीएस में पूछ ले, तो ये मैंने आपको बता दिया। अब बाकी नेशनल हॉर्टिकल्चर बोर्ड का जो हेडक्वार्टर है वो गुरुग्राम में है। फिर नेक्स्ट आता है निम्नलिखित में से किस नीति को भारत का आर्थिक संविधान भी कहा जाता है? भाई भारत का आर्थिक संविधान किस नीति को आप कहते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा औद्योगिक नीति संकल्प 1956, जो कि आपका पीसी महालनोबिस मॉडल होता है सेकंड जो है कि पंचवर्षीय योजना में।
निम्नलिखित में से कौन सा कारक गुजरात के औद्योगिक क्षेत्र के विकास के रूप में जिम्मेदार नहीं है? तो यहाँ पर आप देखोगे कि गुजरात डेवलप तो हो रहा है, लेकिन कौन सा ऐसा फैक्टर है जिसकी वजह से वो नहीं होगा या वो इसमें रोल प्ले नहीं करता है। तो आप देखोगे वर्ष 1860 के दशक से सूती कपड़ा उद्योग की स्थानिकता सही है, कांडला में तेल क्षेत्रों की खोज और बंदरगाह ये भी सही है, पायकारा जल विद्युत जल संयंत्र से बिजली की आपूर्ति ये गलत है, कोयली में पेट्रोलियम रिफाइनरी ने नई मतलब कई पेट्रोकेमिकल उद्योगों के लिए कच्चा माल उपलब्ध कराया, ये भी सही है। केवल सी वाला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा आपका, क्योंकि पायकारा जो जल विद्युत है ये आपका चेन्नई बंगलुरु औद्योगिक कॉरिडोर के अंतर्गत आता है, यानी कि आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक इस क्षेत्र में, न कि गुजरात में, इसलिए सी ऑप्शन गलत होगा। नई औद्योगिक नीति 1991 के बारे में अगर हम बात करें तो इसने स्वचालित मार्ग के तहत प्रौद्योगिकी हस्तांतरण समझौते की अनुमति दी है। इसने एकाधिकार और प्रतिबंधात्मक व्यापार व्यवहार अधिनियम का पुनर्गठन किया है। तो एक और दो दोनों ही सही है। चीनी उद्योग के उत्तर भारत से प्रायद्वीपीय भारत में हस्तांतरित होने के कारण कौन से नहीं, ये भी आप देखोगे कि आरओ एग्जाम्स में आया हुआ था प्रश्न। तो आप देखोगे गन्ने की फसल दक्षिण भारत के उष्णकटिबंधीय जलवायु में तीव्र रूप से बढ़ती है, सही है। दक्षिण भारत में अधिकांश मिलों में आधुनिक मशीनें हैं, ये भी सही है। दक्षिण भारत में उगाए जाने वाले गन्ने की उष्णकटिबंधीय किस्म सुक्रोज यानी मिठास की मात्रा अधिक है, ये भी सही है। लेकिन दक्षिण भारत में पेराई का मौसम उत्तर भारत की तुलना में छोटा होता है, ये बात गलत है। दक्षिण भारत में पेराई का जो मौसम है यानी कि वो लगभग अक्टूबर से शुरू होकर आपके मई जून तक चलती है, लंबे समय तक पेराई होती है। जबकि उत्तर भारत में आप देखोगे तो नवंबर दिसंबर से शुरू होकर अप्रैल तक जाके बंद हो जाती है सारी चीनी मिलें। तो बी ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ कृषि क्रांतियां जो संबंधित है ये पूछी जा रही है कि कौन से सेक्टर से संबंधित है। जैसे गोल्डन फाइबर की बात करेंगे तो जूट क्रांति से संबंधित है, ये भी आपके आरओ एग्जाम्स में आया। भूरी क्रांति की बात करेंगे तो ये आलू से हो जाएगा। गोल क्रांति की बात, सॉरी भूरी क्रांति आपका उर्वरक से हो जाएगा, और गोल क्रांति आपका आलू से, और रजत क्रांति आपका किससे हो जाएगा, अंडे से हो जाएगा। लाल क्रांति से टमाटर से होता है, पीली क्रांति तिलहन से होती है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन राज्य सरकारों को खाद्यान्न की खरीद, भंडारण, परिवहन, आवंटन के लिए जिम्मेदार मानी जाती है? तो हो जाएगा भारतीय खाद्य निगम, और ये भी आपके आरओ एग्जाम्स में आया हुआ था, यानी आईएफसी जिसे हम कहते हैं, ठीक है, food corporation of India FCI. भारतीय कॉफी बोर्ड के अंतर्गत ये किस मंत्रालय के अंतर्गत आता है? भारतीय कॉफी बोर्ड, तो ये आपका आता है वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और भारतीय कॉफी बोर्ड का मुख्यालय है कहाँ पे, ये पता है आपको? तो इसको लिख लीजिए, बंगलुरु कर्नाटक में। बुनियादी ढांचा किसी देश के आर्थिक विकास को कैसे प्रभावित करता है भाई? तो यह उत्पादन और जीवन की गुणवत्ता के कारकों को बढ़ाता जाता है, इसलिए यह बेहतर होता है। नेक्स्ट आपका आएगा, स्वास्थ्य सेवाओं के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो स्वास्थ्य सेवाओं के संदर्भ में अगर आप देखोगे देश की आजादी के बाद से स्वास्थ्य देखभाल की वास्तविक पहुंच में उल्लेखनीय वृद्धि हुई है, बिल्कुल बात सही है। उन्नीस सौ इक्यावन से 2013 के दौरान सरकारी अस्पतालों औषधालयों की संख्या तिरानवे से बढ़ के चवालीस हजार हो गई और साथ ही अस्पतालों में बिस्तरों की संख्या 1.2 से बढ़कर 6.3 लाख हो गई। दोनों ही बातें सही हैं, तो बी ऑप्शन हो जाएगा सही।
अगला प्रश्न है, केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार गोवर्धन योजना के तहत the waste to wealth programme जो है उसमें कितने संयंत्र लगाए जाएंगे? तो 500 संयंत्र आपके लगाए जाएंगे। कितने? 500 संयंत्र। केंद्रीय बजट 2023-24 में अपनाई गई सात प्राथमिकताओं में से कौन एक शामिल है या कौन से कौन सी शामिल नहीं है? तो इसके हिसाब से अगर आप देखोगे तो सात प्राथमिकताएं हैं, तो क्षमता उभारना, अंतिम छोर तक पहुंच, युवा शक्ति, समावेशी विकास, इसमें आप देखोगे अवसंरचना और निवेश, हरित विकास और वित्तीय क्षेत्र, ये तीन और जोड़ दोगे तो सातों की सातों यहाँ पे मिल जाएंगी। बजट 2023-24 में किस मंत्रालय को सर्वाधिक राशि आवंटित की गई थी? तो भाई सर्वाधिक जो राशि थी वो थी आपकी रक्षा मंत्रालय को, लेकिन प्रतिशत के रूप में अगर आप देखोगे तो रेल मंत्रालय को दी गई थी। केंद्रीय बजट 2023-24 के अनुसार शिक्षा मंत्रालय के बारे में, शिक्षा मंत्रालय के अनुमानित व्यय में 2022-23 के संशोधित अनुमान में 13% की वृद्धि हुई। 2015 के बाद शिक्षा की प्रति कुल आवंटन सकल घरेलू उत्पाद का लगभग 2.8% रहा है। तो दोनों ही बातें सही है, यानी कि टोटल जो है योगदान होता है वो two point five, two point eight प्रतिशत, लेकिन पिछले वर्ष की अपेक्षा 13% वृद्धि भी की गई है। केंद्रीय बजट 2023-24 में आयकर संग्रह में कितने प्रतिशत वृद्धि की आशा की गई, मतलब कितना हो सकता है? तो 10.5% का कलेक्शन एक्स्ट्रा देखने को मिलेगा। नेक्स्ट आपका फेम इंडिया योजना। फेम इंडिया योजना की बात करें किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्यान्वित की जा रही है? तो भारी उद्योग मंत्रालय, हैवी इंडस्ट्री मंत्रालय। ये हाइब्रिड और इलेक्ट्रिक वाहनों को तेजी से अपनाने के लिए फेम इंडिया शुरू की गई है। तो फेम इंडिया जो होता है आपका एफ ए एम ई, तो ये इलेक्ट्रिक मोटर जो होते हैं यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल, व्हीकल होते हैं उनको अपनाने पे फोकस किया जा रहा है, जिससे क्या होगा कि कार्बन मोनोऑक्साइड का प्रदूषण कम होगा, ग्लोबल वार्मिंग कम होगी। तो ये एक मिशन के तौर पर शुरू किया गया है। नेक्स्ट है पीएम श्री योजना के तहत कौन से कथन सही है? यह एक केंद्रीय क्षेत्र की योजना है यानी कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है, ठीक। दूसरा पूछा है इसका उद्देश्य केवल केंद्र सरकार द्वारा प्रबंधित स्कूलों में से चयनित मौजूदा स्कूलों को मजबूत करना है। अब यहाँ पे पूछा रहा है कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो आप देखोगे पहला स्टेटमेंट गलत हो जाएगा क्योंकि ये सेंट्रल सेक्टर की स्कीम नहीं है बल्कि सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम होती है। दोनों में अंतर होता है, केंद्रीय प्रायोजित योजना और केंद्र क्षेत्र की योजना। केंद्र क्षेत्र का मतलब होता है जिसमें केवल और केवल केंद्र सरकार काम करेगी, लेकिन केंद्रीय प्रायोजित मतलब होता है जिसमें केंद्र और राज्य दोनों मिलकर काम करेंगे। तो ये पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। दूसरा जो है इसका उद्देश्य केवल केंद्र सरकार द्वारा प्रबंधित स्कूल, जो केंद्र सरकार के द्वारा नहीं बल्कि केंद्र सरकार, राज्य सरकार, यूनियन टेरिटरी तीनों के द्वारा जो स्कूल चलाए जा रहे होंगे उनको सुधार किया जाएगा। तो दो और एक दोनों ही गलत हैं, ठीक है, ये ध्यान देना। नेक्स्ट है किसे अमृत सरोवर मिशन के तकनीकी सहयोगी के रूप में जोड़ा जा रहा है कि अमृत सरोवर में जो तकनीकी सहयोग चाहिए उसके लिए भास्कराचार्य राष्ट्रीय स्पेम मतलब स्पेस अनुप्रयोग और भू सूचना संस्थान इसे शामिल किया गया है।
नेक्स्ट आपका प्रश्न आता है जीरो डिफेक्ट जीरो इफेक्ट, यानी कि जीरो डिफेक्ट और जीरो इफेक्ट किसके द्वारा योजना या किसके द्वारा यह मिशन शुरू किया गया है? तो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय यानी एमएसएमई सेक्टर के द्वारा या एमएसएमई मिनिस्ट्री के द्वारा इसे शुरू किया गया है। 2016 में ही शुरू किया गया था। कब शुरू किया गया था? 2016 में। अगला प्रश्न है आपका 110 नंबर पे अगर हम देखें, निम्नलिखित में से कौन सा अटल वयो अभ्युदय योजना के घटक हैं? तो यहाँ पर आप देखोगे तो अटल वयो का मतलब होता है जो वयोवृद्ध यानी कि जो 60 साल के ऊपर हो चुका है रिटायरमेंट के बाद, तो वरिष्ठ नागरिकों के लिए एक एकीकृत कार्यक्रम है और राष्ट्रीय वयोश्री योजना, इन दोनों को ही इसमें शामिल किया गया है। तो 2 और 3 यहाँ पे सही हो जाएंगे। ऑपरेशन पोलो जो कि बहुत हाल ही में चर्चा में रहा है, ऑपरेशन पोलो क्या है भाई? ऑपरेशन पोलो तो अगर आप देखोगे कि हैदराबाद को एकीकृत करने के लिए जो सैन्य कार्रवाई की गई थी पटेल जी के द्वारा 13 सितंबर 1948 को जब भारत में हैदराबाद रियासत को शामिल कर लिया गया था, तो ऑपरेशन पोलो ही चलाया गया था, जो पुलिस कार्रवाई की गई थी। राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है, यह आपका 14 सितंबर हो गया। कौन सा शिखर शीतला का सबसे अच्छा वर्णन करता है? शीलता का, शीलता सॉरी शीतला नहीं शीलता, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका एक घटना जहां कुछ वृक्षों के शीर्ष एक दूसरे को नहीं छूते, एक घटना जहां कुछ वृक्षों के शीर्ष एक दूसरे को जो है कि नहीं छूते, इसका ये वर्णन करते हैं। यूएस ओपन 2023 जो आपके पुरस्कार होते हैं, मतलब खेल होते हैं टेनिस के, तो उसमें पूछा जा रहा है कि ये किसने जीता था? नौका जो नोवाक जोकोविच थे, इन्होंने तीन जो है कि इस बार जो है कि ग्रैंड स्लैम जीते थे 2023 के, केवल एक छूट के। I think Australian जीता था, फ्रेंच जीता था और यूएस जीता था। विंबलडन इन्होंने नहीं जीता था, विंबलडन किसी और ने जीत लिया था, बाकी इन्होंने तीनों जीत लिए थे इस बार। भारत के पहले यूपीआई एटीएम के संदर्भ में इसे हिटाची पेमेंट सर्विसेज द्वारा लॉन्च किया गया। यह एक व्हाइट लेवल एटीएम होंगे, ये एक व्हाइट लेवल एटीएम होगा क्या? तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो जाएगा। अगले प्रश्न को देखते हैं, दबाव युक्त भारी जल रिएक्टर का पहला स्वदेशी रूप से विकसित संस्करण कहाँ पे किया गया? तो ये काकरापार में किया गया, जो जुलाई से ही कार्यान्वित हो रहा है, मतलब जुलाई 2023 से उसने 700 मेगावाट तक की क्षमता के साथ शुरू कर दिया है अपने काम को। और ये आपका परमाणु ऊर्जा परियोजना जो है ये आपके गुजरात में है। नेक्स्ट है आपका, सितंबर 2023 में गुजरात घोषणा पत्र किसके लिए किया गया था? तो अगर बात करें तो पारंपरिक चिकित्सा के लिए, जिसमें डब्ल्यू एच ओ के सहयोग के साथ वैश्विक स्तर पे गुजरात घोषणा को शुरू किया गया था, इसमें पारंपरिक चिकित्सा वैश्विक शिखर सम्मेलन भी आयोजित किया गया था। नेक्स्ट है, पोषण अभियान के संदर्भ में बात करते हैं तो इसकी शुरुआत 2018 में राजस्थान के झुंझुनू जिले में की गई थी, सही है। 2023 के राष्ट्रीय पोषण माह की थीम सुपोषित भारत साक्षर भारत सशक्त भारत था, तो ये भी सही है। तो इसको राजस्थान के झुंझुनू शुरू किया गया और इसकी थीम भी बिल्कुल सही है, तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही है।
नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसने रेमन मैग्सेसे पुरस्कार 2023 प्राप्त किया? तो आर रवि कन्नन। हालांकि पांच लोगों को दिया गया था, इसमें एक भारतीय भी हमारे शामिल थे। लोंगपी पॉटरी की उत्पत्ति निम्नलिखित में से किस राज्य में है, मतलब किस राज्य में हुई है? लोंगपी पॉटरी की अगर हम बात करें तो ये आपका हो जाएगा लोंगपी पॉटरी मणिपुर के अंतर्गत आएगा, मणिपुर के अंतर्गत, ठीक है। नेक्स्ट है, हैबर प्रक्रिया किसके उत्पादन के लिए जानी जाती है? तो हैबर प्रक्रिया की अगर हम बात करें तो ये ग्रीन अमोनिया के उत्पादन के लिए जानी जाती है, जो कि अमोनिया निर्माण प्रक्रिया की हंड्रेड प्रतिशत नवीकरणीय और कार्बन मुक्त प्रक्रिया मानी जाती है। खिलाड़ी श्रेणी में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम के लिए नामांकित पहला एशियाई व्यक्ति कौन है? अगर हम बात करें एशियाई स्तर पे तो लिएंडर पेस है, लिएंडर पेस जो कि भारत के हैं। अब्राहम अकॉर्ड या अब्राहम समझौते पर निम्नलिखित में से किसके बीच हस्ताक्षर किए गए हैं? तो आप देखोगे इजराइल और अरब राज्य के बीच, यानी कि जो इजराइल है और अरब राज्य के बीच, यानी शांति समझौते वगैरह आगे बढ़ाएंगे, भाईचारा आगे बढ़ाएंगे, तो इससे संबंधित है ये। ऑपरेशन सजग की बात करें तो किसके द्वारा संचालित किया गया ऑपरेशन सजग? तो भारतीय तटरक्षक के द्वारा संचालित किया गया है। नेक्स्ट आप देखोगे 125 नंबर पे तो क्वाड के बारे में यहाँ पे पूछा जा रहा है कि यह चार लोकतांत्रिक देशों भारत, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और जापान का एक समूह है। इसका उद्देश्य स्वतंत्र, खुला और समृद्ध भारत प्रशांत क्षेत्र को सुनिश्चित करने का समर्थन की बात होती है। तो ये दोनों ही बातें सही है, क्वाड की बात की जा रही है ये, ठीक है। और अगर हम बात करें क्वाड का जो पहली बार विचार आया था वो 2007 में एक जापानी प्रधानमंत्री शिंजो आबे थे, उनके दिमाग में आया और फाइनली इसका स्टैब्लिशमेंट किया गया था 10 साल बाद 2017 में, जिसको हम लोग चतुर्भुज गठबंधन के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट है, हाल ही में यशोभूमि का उद्घाटन किया गया, ये आपके नई दिल्ली में उद्घाटन किया गया है, द्वारका में नई Delhi Yashobhoomi India International Convention and Expo Centre के द्वारा किया गया। फिर आता है आपका सिम्बेक्स, नहीं ओमेगा, ओमेगा वाला प्रश्न छूट रहा है। ओमेगा ब्लॉकिंग की बात करेंगे तो इसका जो संबंध है ये आपका मौसम संबंधी घटनाओं के ऑब्जर्वेशन से संबंधित है। सिम्बेक्स किसके बीच है? तो भाई S I M B E X C, यानी कि ये होता है सिंगापुर इंडिया मिलिट्री एक्सरसाइज। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका सिंगापुर हो जाएगा, भारत और सिंगापुर। नेक्स्ट है, इंफोसिस का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया भाई? इंफोसिस का ब्रांड एम्बेसडर राफेल नडाल को नियुक्त किया गया है। 2021 के लिए दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसे दिया गया? 2021 के लिए दादा साहब फाल्के पुरस्कार वहीदा रहमान को दिया गया। किसको दिया गया? वहीदा रहमान को। और ये उनहत्तरवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार समारोह के द्वारा के दौरान दिया गया था। निम्नलिखित में से किस देश ने हरित हाइड्रोजन आपूर्ति श्रृंखला और पावर ग्रिड इंटरकनेक्शन के क्षेत्र में भारत में एक या भारत के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो सऊदी अरब के द्वारा यह किया गया है। निम्नलिखित में से किसे नोबेल शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? तो यहाँ पे आप देखोगे नरगिस मोहम्मदी, ये जो है कि ईरानी महिला है जो महिला अधिकारों के लिए काम करती हैं, इनको जो है कि सम्मानित किया गया है।
अगला पॉइंट है, निम्नलिखित में से किस महीने में राष्ट्रीय वन्यजीव सप्ताह मनाया जाता है भाई? तो वो होता है अक्टूबर में, 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर के बीच में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। संप्रीति इलेवन, संप्रीति 11 भारत और किस देश के बीच हुआ है? ये बांग्लादेश के साथ हुआ है। नूर 3 ये एक इमेजिंग उपग्रह है जो किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो नूर जो है कि भाई कहाँ का नूर है? ये ईरान का नूर है। अगला पॉइंट है आपका पोन्ट्स विवर्तनिकी प्लेट। पोन्ट्स विवर्तनिकी प्लेट जो अभी 20 मिलियन वर्ष पहले गायब हो गई थी, इसकी खोज दोबारा कर ली गई है। तो ये हो गई आपकी पश्चिमी प्रशांत महासागर में ये प्लेट पाई जाती है। नेक्स्ट है आपका मार्टी अहती, अहतिसारी, जिनका अक्टूबर 2023 में निधन हो गया, ये कहाँ के राष्ट्रपति थे? तो ये फिनलैंड के राष्ट्रपति थे। अगला प्रश्न है, किसने ज्यूरिख डायमंड लीग में भाला फेंक वर्ग में स्वर्ण पदक प्राप्त किया? तो जैकब वॉडलेल्च ने, जैकब वॉडलेल्च ने। और भारत की तरफ से नीरज चोपड़ा जी इसमें 85.71 मीटर के साथ दूसरे स्थान पे थे। एशियाई खेल 2023 में पदक तालिका में भारत कौन से स्थान पे था? तो चौथे स्थान पे था और इसने इस बार 107 पदक जीते थे। वैश्विक नवाचार सूचकांक, वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 में भारत की रैंकिंग क्या थी? तो ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स में, जो कि आईएमडी के द्वारा जारी की जाती है, ठीक है, आईएमडी के द्वारा, इंटरनेशनल मैनेजमेंट जो इंस्टीट्यूट है उसके द्वारा, तो इसमें 40वीं रैंकिंग इसको मिलती है। और स्विट्जरलैंड जो है कि फर्स्ट स्थान पे फिर से आता है। अंतर्राष्ट्रीय प्रवासन आउटलुक, इंटरनेशनल मिटिग्रेशन जो माइग्रेशन आउटलुक रिपोर्ट है, ये जारी की जाती है ओईसीडी, ओईसीडी यानी आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के द्वारा जारी की जाती है। हालांकि भारत इसका जो है कि सदस्य नहीं है, लेकिन आर्थिक रूप से जो है कि इसका भागीदार माना जाता है और इसका हेडक्वार्टर पेरिस फ्रांस में है। नेक्स्ट है, वर्ष 2023 में नदी उत्सव कहाँ आयोजित किया गया? तो ये आपके दिल्ली में आयोजित किया गया था। 2023 का चौथा नदी उत्सव यमुना नदी के तट पर किया गया था नदी उत्सव। नेक्स्ट है आपका भारत का पहला नैनो डीएपी, नैनो डीएपी यानी लिक्विड एरिया, जो लिक्विड यूरिया है, इस संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पे किया गया था बताइए? तो इसका उद्घाटन किया गया था आपके गांधीनगर में, जो कि अमित शाह जी के द्वारा किया गया। गुजरात के कलोल में इफ्को के नैनो, अ, डीएपी लिक्विड यूरिया के तौर पे गांधीनगर में किया गया था। कलोल भी अगर ऑप्शन आएगा तो आप वो भी कर सकते हो। मैंने ये सारे करंट अफेयर टॉपिक पढ़ा रखे हैं आपको, आप जाके मेरी हैंड रिटन शॉर्ट नोट्स देख सकते हो, जिसमें आपको मैंने ई दृष्टि वार्षिकी और घटना चक्र मतलब घटना सार, इन दोनों को इंक्लूड किया हुआ है। प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी वो। फिर यहाँ देखोगे विश्व स्वास्थ्य संगठन ने निम्नलिखित में से किसके लिए आर ट्वेंटी वन मैट्रिक्स एम नाम की एक नई वैक्सीन की सिफारिश की थी? तो ये हो गया आपका मलेरिया से संबंधित। दक्षिण लोनाक झील, दक्षिण लोनाक झील ये कहाँ पे है? सिक्किम में है। ये कहाँ पे? सिक्किम में। ग्रीन वॉर रूम किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा इस पहल को शुरू किया गया? ग्रीन वॉर रूम, तो ये हो जाएगा आपका दिल्ली।
मोहेजर टेन नामक एक स्वनिर्मित ड्रोन निम्नलिखित में से किस देश के द्वारा निर्मित किया गया है? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ईरान। निम्नलिखित में से कौन सा संकेतक नहीं है जो वैश्विक भुखमरी सूचकांक ग्लोबल हंगर इंडेक्स और भूख के बहुआयामी प्रकृति को दर्शाता है? तो कौन सा नहीं होगा इसमें? स्वास्थ्य और उत्तरजीविता नहीं होता, बल्कि अंडर न्यूट्रिशन होता है, यानी अल्प पोषण, चाइल्ड वेस्टिंग और चाइल्ड मोर्टेलिटी यानी शिशु मृत्यु दर होती है, और साथ में एक और होता है जिसको हम लोग कहते हैं चाइल्ड स्टंटिंग। ठीक है, तो सी वाला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत हो जाएगा, बल्कि इसकी जगह चाइल्ड स्टंटिंग होना चाहिए था। और सेकंड लास्ट प्रश्न हम लोग कवर कर रहे हैं जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 के बारे में। भारत के नेतृत्व में वैश्विक जैव ईंधन गठबंधन यानी कि ग्लोबल बायोफ्यूल्स अलायंस की घोषणा की गई, सही है। जी ट्वेंटी ऐप भारत द्वारा लॉन्च किया गया था जिसे गृह मंत्रालय द्वारा बनाया गया था। तो क्या ये जी ट्वेंटी के जो, अम, ऐप की बात हो रही है ये सही है कि नहीं? तो हम देखो कहेंगे कि पहला स्टेटमेंट तो भाई सही है, लेकिन अगर हम बात करेंगे तो ये इतना तो सही है कि भारत द्वारा लॉन्च किया गया, लेकिन इसे विदेश मंत्रालय लॉन्च करेगा, गृह मंत्रालय को देखेगा। विदेशी संबंध की बात हो रही तो विदेश मंत्रालय देखेगा, तो इसलिए दूसरा गलत हो गया। और अब हम करेंगे लास्ट प्रश्न कि बंगाल की खाड़ी में आए हुए जो चक्रवात उष्णकटिबंधीय यामून करके, यामून ये किस देश के द्वारा नाम रखा गया? तो ईरान के द्वारा रखा गया था। तो इस तरीके से हम लोगों ने दृष्टि के टेस्ट सीरीज टोटल फाइव कर ली है। ये अभी सेक्शनल चल रही थी, सब्जेक्ट वाइज। हो सकता है अगले टेस्ट से हम लोग फुल टेस्ट सीरीज पे काम करेंगे। तो वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना और चैनल को कर लीजिएगा फॉलो। और विजन के लिए आप लोग हमारे सेकंड यूट्यूब चैनल को फॉलो कर सकते हैं जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा हुआ है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.